अपने अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 20 आज स्टार्ट करते हैं। तो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 20 पहले तो इसका प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, फिर ये है क्या, फिर मैं आपको समझाऊंगा। और ये एग्ज़ाम पर्सपेक्टिव से बहुत ही इम्पॉर्टेंट आपका अकाउंटिंग स्टैंडर्ड है। I expect कि डेफिनेटली इससे फाइव मार्क्स का क्वेश्चन एग्ज़ाम में आएगा ही आएगा, और ना भी आए तो ये आपका बैड लक होगा, बट ना भी आए तो ये मैं बोल सकता हूँ कि जब आप रियल लाइफ में जाएंगे तो ये हर कंपनी में ही आपका अल्टीमेटली काम आता है। यदि आप देखेंगे कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड 20 अपने जो बात कर रहे हैं that is for earning per share, यानी कि ये बेसिकली ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड आपको कोई गाइडलाइंस नहीं दे रहा है for doing the accounting treatment. यानी कि बेसिकली अपने बात करें तो ये डिस्क्लोजर प्रिंसिपल के ऊपर ये अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बनाया गया, यानी कि company have to share some information so that कि जो इंटरेस्टेड पर्सन है, जो कि कंपनी से एसोसिएटेड है, उनको ज़्यादा से ज़्यादा कंपनी के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके और कंपनी के बारे में वो अपना डिसीजन ले सके। जैसे कि अपने एग्जाम्पल के तौर पर ये बोल सकते हैं कि हमें यदि रिलायंस दिमाग में नाम आता है तो रिलायंस का बेसिकली अपने नाम जानते हैं for the purpose of what, कि ये पेट्रोलियम के लिए नाम था। आज बोल सकते हैं कि इन द रिसेंट ईयर्स अपने अंदर उसने काफ़ी डाइवर्सिफाई किया और रिलायंस ने अभी चेंज लेकर टेलीकॉम और रिटेल सेक्टर में काफ़ी बड़ा ग्रोथ किया है, और as a result of which आपका इंडिया का नंबर वन कंपनीज भी है। और आप जानते ही हैं कि टॉप टेन में आपके मुकेश अंबानी जो हैं वो रिचेस्ट मैन के लिस्ट में इंक्लूडेड हैं। अभी ही उन्होंने वॉरेन बफेट के प्लेस को भी रिप्लेस किया है और वो चेंज होता रहता है, कोई फिक्स नहीं है। बट ये समझिए कि अपने इंडियन बिलियनर मुकेश अंबानी हैं। और अल्टीमेटली यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं कि जैसे ही आपके दिमाग में रिलायंस का नाम आता है और यदि मैं पेट्रोलियम बिजनेस का बात करूं तो फिर उससे रिलेटेड उसका पेयर कंपैरिजन किया जाएगा, मतलब वैसे ही कंपनी के साथ उसका कंपैरिजन किया जाता है। और लाइक ONGC, यदि हम लोग ONGC को देखें और रिलायंस को देखें, रिलायंस पेट्रोलियम लिमिटेड, तो दोनों का कंपैरिजन होता है। ONGC इधर में आप देख सकते हैं मार्केटिंग वाली कंपनी जैसे है HP, Indian oil, ये मार्केटिंग करती है। रिफाइनरी का काम ONGC और रिलायंस करती है। इसके अलावा भी और भी कंपनीज हैं इंडिया में जो कि वो ऑयल रिफाइनरी के बिजनेस में इन्वॉल्व है, बट बड़े तौर पे प्लेयर जो ये दो है। नॉर्मली मैं पहले आपको प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव बता दूं तो मैं प्रैक्टिकल पर्सपेक्टिव में यदि बात करूं तो मैं आपको एक फिनेंशियल स्टेटमेंट दिखाना चाहता हूं जो कि रिलायंस का है। रिलायंस या किसी का भी आप ले सकते हैं जो एनुअल रिपोर्ट होता है, किसी भी कंपनी का एनुअल रिपोर्ट, जैसे आपका रिजल्ट होता है ना, क्लास बचपन में एनुअल रिपोर्ट मिलता था तो एनुअल रिपोर्ट लेकर आप अपने मम्मी पापा के पास जाकर दिखाते थे, ये देखो सब्जेक्ट वाइज मेरा परफॉर्मेंस ये है, मेरा ओवरऑल पोजीशन ये है और मेरा क्लास में रैंकिंग ये है और स्कूल का पोजीशन मेरा ये है। ये सारा आपका अल्टीमेटली आप क्या करते थे कि वहाँ पर ये सारा डिस्क्रिप्शंस आप देते थे। कहने का मतलब ये है कि आपका जो रिपोर्ट आता था उस रिपोर्ट के बेसिस पर आपके पेरेंट और जो आपके जो रिलेटिव है वो आपके बारे में एक आइडिया फ्रेम करते थे कि भाई ये जो इन्फॉर्मेशन मिल रहा है, बच्चे ने नाइन्टी नाइन परसेंट लेकर आया तो अल्टीमेटली 99% देखकर हम लोग एक आइडिया डेवलप कर लेते थे, अरे बच्चा बहुत अच्छा पढ़ रहा है, बहुत टॉपर है, स्कूल में टॉप किया। तो वो उस समय ये सब मेरिट लिस्ट निकलता था, स्कूल का नंबर वन कौन, टू कौन, थ्री कौन, इस तरीके से कंपटीशन चलता था। मेरे समय में भी चलता था, तो मैं वैसे ही मैं अपने स्कूल में आ, टॉप थ्री में था। तो ये जो कंपटीशन चलता था, तो ये कंपटीशन एक आपको मोटिवेट भी करता है और कहीं ना कहीं यदि कोई ऊपर है और नीचे की तरफ आ रहा हो तो वो डिप्रेस भी होता है, इसलिए सिस्टम को चेंज भी किया गया। और आजकल सभी लग गए हैं कंपटीशन में मार्क्स देने के कि हाँ भाई मार्क्स मुझे देना है। यही कारण है कि नया एजुकेशन सिस्टम भी अब इंट्रोड्यूस हो गया। तो ये ज़्यादा अच्छा है, बहुत बदलाव के साथ आया है। अभी तक आप साल में सिर्फ और सिर्फ तीन महीना के लिए सीरियस होते थे जब एनुअल एग्जाम होता था। अब कम से कम साल में दो बार सेमेस्टर एग्जाम होगा तो एटलीस्ट दो बार सीरियस तो होंगे बच्चे। तो इफेक्टिवली यदि तीन तीन महीना पढ़ते हैं तो छः महीना पढ़ाई करेंगे, दैट्स अ गुड प्रोवाइडेड ये प्रॉपर वे में इम्प्लीमेंट हो और इंडिया के लोग ईमानदारी से काम करें, क्योंकि हमारे यहाँ हमको पता है कितना सारा चीज़ अभी भी आउटडेटेड जो एकेडमिक में पढ़ाई होता है, प्रोफेशनल की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, एकेडमिक की बात कर रहा हूँ, तो बहुत सारा आउटडेटेड चीज़ अपने करते हैं। आपके सामने मैं जो स्क्रीन पर लेकर आया हूँ वो रिलायंस का है एनुअल रिपोर्ट, ठीक है। आप भी वेबसाइट से ये 1920 का वेबसाइट आ, मतलब मैंने एनुअल रिपोर्ट निकाला है और R I L dot com पर जाकर मैंने ये उनका एनुअल रिपोर्ट छपा हुआ है। देख सकते हैं इंटीग्रेटेड एनुअल रिपोर्ट आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा और पिक्चर में ये आप देख सकते हैं कि ये लोग अपना आ, एक शो कर रहे हैं कि वो क्या-क्या चीज़ में है। आप देखिए इधर में आपका मार्ट दिख रहा है, यानी अभी तो देख लीजिएगा जैसे आपका जो रिटेल है वो भी बिजनेस आ गया, जैसे कि जियो मार्ट, तो ये आपका बेसिकली ये उसी प्लेटफॉर्म पे काम करेगी जैसे कि आपका अमेजन करता है और जैसे फ्लिपकार्ट करता है, सेम प्लेटफॉर्म पे ये भी काम करेगी। फ़ोन दिख रहा है आपको, साथ में आपको रिफाइनरी वाला भी पार्ट दिख रहा है। खैर मेरा दिखाना ये ऑब्जेक्टिव नहीं है, मेरा काम है पीएल दिखाना। ये 221 पेज का एनुअल रिपोर्ट है, 221, आपको ज़रूर देखना चाहिए क्योंकि आप बहुत सारा फाइनल अकाउंट बनाए हो तो आपको आइडिया लगेगा ओके प्रैक्टिकली इस तरीके से हम लोग चीज़ों को शो करते हैं। इसमें देखिएगा पहले हाईलाइट कर दिया है। ये धीरूभाई अंबानी जी हैं और ये फाउंडर एंड चेयरमैन रिलायंस के थे। इन्होंने 2003 में अपने बच्चों को 65,000 करोड़ रुपीस जो दे के गए और उसके बाद ये दोनों भाई में डिवीज़न हुआ, मुकेश और अनिल। और आपको पता ही है अनिल अंबानी क्या कर रहे हैं, वो लगभग सब जगह बैंकरप्ट हो चुके हैं और मुकेश अल्टीमेटली आज लीजेंड बन के बैठे हुए हैं और ये अच्छा कर रहे हैं, बिजनेस में काफ़ी आगे जा रहे हैं। विज़न का फ़र्क होता है, ऐसा नहीं होता है विज़न यदि सही नहीं हो तो आदमी लाइफ में डेवलप नहीं करता है। इवन दो मुकेश अंबानी और अनिल अंबानी दोनों एक ही पेरेंट के बच्चे हैं, एक ही आ, आ, इनके अंडर में काम किए धीरूभाई अंबानी के अंडर में, और अल्टीमेटली लाइफ में कौन कितना सीखता है, अपना लगन होता है, ठीक है, और उसके हिसाब से वो आगे जाते हैं। जो आ, बच्चे एक ही पेरेंट के हैं, दोनों बच्चे, दोनों का संस्कार एक जैसा हुआ, ट्रेनिंग एक जैसा हुआ, दोनों के गुरु, सबसे पहले गुरु जो है उनके पेरेंट है तो वो गुरु भी सेम रहे, बट अल्टीमेटली लास्ट में देखिए क्या रिजल्ट क्या है आपके सामने है। उनकी सारी कंपनी अनिल अंबानी की लगभग बंद हो गई है और ऑक्शन हो गया, और मुकेश तो अब कंपनी पे कंपनी खरीदे जा रहे हैं और अपना नया बिजनेस भी स्टार्ट करते रहे, मतलब बिजनेस को बढ़ा रहे हैं। आ, हमें जो दिखाना है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इनका फिनेंशियल स्टेटमेंट जो है वो कहाँ मिलेगा, और ये कंसोलिडेटेड टर्नओवर बता रहा है कि इन लोगों का एनुअल टर्नओवर कितना होता है कंसोलिडेटेड। ये है आपका थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी का रिजल्ट, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी मतलब नाइनटीन ट्वेंटी का मैं रिजल्ट डिस्कस कर रहा हूँ। और मेरा ऑब्जेक्टिव है कि मैं एक बार आपको पीएल पे ले चलूँ, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, जो कि काफ़ी नीचे है तो मुझे थोड़ा लंबा स्क्रॉल करना पड़ेगा। तो आ जाएंगे ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में, कैश फ्लो आ गया, statement of profit and loss, yes. तो ये बैलेंस शीट है। और देखिए इसी बात को एक्सप्लेन करने के लिए अल्टीमेटली पूरा इतना इस बात, इसके आगे जितने भी पेजेस आपको दिखाई देंगे वो नोट्स टू अकाउंट्स है। तो आप समझ सकते हैं कि तीन सौ साढ़े तीन सौ पेज का ये आपका बुक बना हुआ है और इसमें आप देख सकते हैं कि अपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे फोकस कर रहे हैं। हम लोग का टॉपिक यहाँ पर है, आप देख सकते हैं टुवर्ड्स में एकदम जूम कर दिया हूँ, आपको दिख रहा होगा earning per equity shares of face value of rupees ten each, ठीक है। मैं आपको कहाँ दिखा रहा हूँ, मैं कर्सर से यहाँ पे शो नहीं कर पाऊंगा, आपके स्क्रीन पर है। आप देखिए मैं ये चीज़ पे फोकस कर रहा हूँ, earning per share of per equity share of face value of rupees ten each. तो रिलायंस का एक शेयर का कीमत दस रुपया है, nominal value is ten. I am also the share holder of Reliance, तो मेरे पास, मेरे को आइडिया भी है कि एक शेयर का फेस वैल्यू दस है, बट आप बच्चों को अभी तक आइडिया नहीं है कि एक फेस वैल्यू दस रुपये है जिसका बाजार में दाम चल रहा है अभी फिलहाल ट्वेंटी वन हंड्रेड के करीब में।
ठीक है, 2100 के करीब करीब में उसका मार्केट प्राइस चल रहा है। अब यहाँ पर earning per equity shares of face value of rupees ten each, मतलब यहाँ साफ साफ क्लियर कर रहा है कि उसका फेस वैल्यू क्या है और उस एक शेयर्स के ऊपर कंपनी क्या अर्न करती है। तो आप देखिएगा यहाँ पे लिखा हुआ बेसिक बिफोर एक्सेप्शनल आइटम्स, यानी रिपोर्टिंग कैसे किया जाता है, तो बेसिक अर्निंग एक्सेप्ट मतलब यहाँ पे बिफोर एक्सेप्शनल आइटम्स मतलब एक्सेप्शनल आइटम्स को कंसिडर नहीं किया गया, तो बेसिक अर्निंग क्या है, तो आप देख लीजिए यहाँ पे दिया हुआ है 55.45। उसके बाद है आपका बेसिक आफ्टर एक्सेप्शनल आइटम्स, यानी कि रिलायंस का कुछ ऐसा भी अर्निंग हुआ होगा जो कि एक्सेप्शनल आइटम्स मतलब कि लास्ट कुछ एक्सेप्शनल इनकम रहा होगा जिसको हटा दिया गया, तो आफ्टर या लॉस हुआ होगा, as a result of which यहाँ पर आप देखिएगा बेसिक अर्निंग गिर गया 55.45 से गिरकर 48.75 आ गया। ये करंट ईयर का डेटा दिख रहा है आपको। और फिर बोल रहा है नीचे में diluted before exceptional items, diluted earning होता है, ये हम लोग जब ईपीएस पढ़ेंगे मतलब कि एस ट्वेंटी पढ़ेंगे तो वहां पर आप समझेंगे कि डाइल्यूटेड अर्निंग पर शेयर क्या होता है। वहां पर मैं आपको ये बात एक्सप्लेन करके दिखाऊंगा कि आखिर डाइल्यूटेड अर्निंग पर शेयर क्या होता है। सो, वो आपका यहाँ पर दिया हुआ है 55.44। डाइल्यूटेड तभी रिपोर्ट होता है, डाइल्यूटेड का मतलब क्या होता है, जो ज़्यादा लिक्विड में कन्वर्ट हो जाए यानी कि घट जाए, कंसंट्रेटेड से वो डाइल्यूट हो रहा है। तो यहाँ पर 55.45 है, यदि उससे आप देखिए तो 55.44 हो गया, तो ये आपका डाइल्यूट हो गया, इसीलिए यहाँ पर इसे रिपोर्ट किया गया है। वैसे ही आप देख सकते हैं आगे कि डाइल्यूटेड अर्निंग आपका है 48.75। तो मेरा बोलने का मतलब है सिर्फ और सिर्फ ये जो बैलेंस शीट के आ, मतलब पीएल के अंदर में ये जो पार्ट दिखाई दे रहा है ना, सिर्फ इसी पार्ट के लिए आपको ए एस ट्वेंटी लिखा गया है। यहाँ पे कोई अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नहीं करना है, यहाँ पर आपको ये गाइडेंस खाली दे रहा है कि ये कैलकुलेट कैसे होगा, how you will get this figure of earning per share, आप ये कैसे निकालोगे। ये आपका एक्सेप्शनल आइटम्स के पहले, बिफोर एक्सेप्शनल, आफ्टर एक्सेप्शनल, आप इसे कैसे निकालेंगे, diluted EPS, before exceptional items and after exceptional items आपको कैसे निकालना है। या बेसिक दो ही बात याद रखिए, आपके लिए आप बच्चे हो तो आपके लिए basic EPS and diluted EPS, ये दो ईपीएस की बात होगी। आपका ये दो ईपीएस कैसे निकलेगा, तो अपने ये दो ईपीएस का बात कर रहे हैं। मैं आपको पूरा बड़ा स्क्रीन दिखा रहा था ताकि आपको किसी भी तरह का कंफ्यूजन ना रहे, ठीक है। और आप आ, बिल्कुल सुन रहे थे और मैं आपको जहां दिखाना चाह रहा था आप बिल्कुल देखे हैं। तो यहाँ पर आपका basic EPS and the diluted EPS का बात हो रहा है, तो दो ही आपका अल्टीमेटली यहाँ पर आ, बेसिक चीज़ है जिसे हमें करना है। तो basic EPS and the diluted EPS हमें निकालना है। देखो ठीक से, सिर्फ करंट ईयर का ही डेटा नहीं है, लास्ट ईयर का भी डेटा है। आप देख सकते हैं ये 18-19 और ये 19-20 जो ब्लू कलर से हाईलाइटेड किया हुआ है ये करंट ईयर है और 18-19 is the preceding year. ये ऐसा क्यों देती है? ताकि आप कंपैरिजन कर सकें कि पिछले साल से इस बार का अल्टीमेटली कैसा परफॉर्मेंस रहा, ठीक है ना, कैसा परफॉर्मेंस रहा। तो यहाँ पर वो भी आप देख सकते हैं ये स्टैंड अलोन है, ध्यान देना ये स्टैंड अलोन है। यहाँ पर आप स्टैंड अलोन का मतलब क्या हो गया कि केवल और केवल हो सकता है हम लोग रिलायंस का ही कर रहे हो, पूरा स्टैंड अलोन का मतलब हो गया इट्स अ जो उसका खुद का, मतलब कि ये सेल्फ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, मतलब कि सेपरेट फाइनेंशियल स्टेटमेंट। एक होता है कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल स्टेटमेंट, तो ये कंसोलिडेटेड, कंसोलिडेटेड डेटा नहीं है, ये आपका स्टैंड अलोन है, यानी कि अलग है, यानी कि सेपरेट जो इनका है वो फाइनेंशियल स्टेटमेंट है, यानी कि हो सकता है रिलायंस का आ, हो, रिलायंस पेट्रोलियम लिमिटेड जो रिलायंस आर आई एल है उसका बात हो रहा है। तो आप देख सकते हैं इसमें मतलब कि जियो का शायद ना हो। अब आप देख सकते हैं कि पिछले साल वो फिगर 55.48 था, इस बार भी 55.45 रहा। मैं इसलिए डाउट हो गया ना, मैं ये ढूंढ रहा था स्टैंड अलोन है या ये कंसोलिडेटेड है, बोलो क्यों, हमने बोला यार कोई चेंज नहीं आया। और रियल लाइफ में तो मेरे को पता है चेंज आया है, आपको मैं रियल वाला भी डेटा दिखाऊंगा, ठीक है, रियल वाला भी डेटा दिखाऊंगा कि रिलायंस का ईपीएस क्या है, तो वो थोड़ा देर में आपको वो भी शो कर रहा हूँ और प्रैक्टिकल आपको बता रहा हूँ ताकि आप आ, जो ए एस ट्वेंटी है उसका इंपॉर्टेंस समझ सकें कि ये ए एस ट्वेंटी अपने पढ़ क्यों रहे हैं। अदरवाइज तो थ्योरेटिकली लिखना शुरू कर दें, बुकिश पढ़ लेते हैं और प्रैक्टिकली पता ही नहीं कि उसे यूज़ कहाँ करना है, तो पता चला कि पढ़ तो लिए और लर्न भी कर लिए, चीज़ों को समझ तो कुछ नहीं रहे, तो फ़ायदा क्या हुआ? आपको प्रैक्टिकल एप्लीकेशन ही तो करना है। यही चीज़ तो अब जो नया एजुकेशन पॉलिसी आया वो चीज़ को शुरू से इनकॉर्पोरेट करने का कोशिश किया जा रहा है कि जिसका जिधर इंटरेस्ट हो भाई इंटरेस्टेड सब्जेक्ट पढ़ और मन लगाकर पढ़ और उसमें आगे बढ़ो। तो ये चीज़ गवर्नमेंट अब लेकर आई है, बहुत अच्छा बात है। अननेसेसरी सब्जेक्ट जिससे हमें डर लगता है, हम उसके डर से और कमज़ोर हो जाते हैं, उसको हटा दो, जिसमें आपका इंटरेस्ट लगता है वो सब्जेक्ट पढ़ो। माइंड चेंज हो गया तो बाद में दूसरा सब्जेक्ट पढ़ो। तो ये अल्टीमेटली जो नया कोर्स आया है ये अच्छा है। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर कंपेयर हो रहा है, लास्ट ईयर क्या था, अभी इस साल क्या है, दोनों को कंपेयर किया जाता है। तो ये आप you can evaluate the performance खुद का, खुद से कंपैरिजन करके कि भाई मेरा लास्ट ईयर क्या था, अभी क्या परफॉर्मेंस है, तो वो कंपैरिजन हो जाता है। That's why यहाँ पर ईपीएस निकाला गया इस तरीके से। वैसे ही हम लोग आ, मतलब इस डेटा को ओएनजीसी से भी कंपेयर कर सकते हैं कि भाई ओएनजीसी भी यदि सेम लाइन ऑफ बिजनेस में है तो स्टैंड अलोन बेसिस में ओएनजीसी का डेटा में अल्टीमेटली क्या चेंजेस है, वहाँ पर अल्टीमेटली अपने ओएनजीसी में क्या करते हैं वो सारा चीज़ यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऐसे दिया जाता है।
मतलब कंपेयर किया जाता है। मैं जो आपको और बताना चाह रहा था कि notes to accounts, notes number के लिए कोई सीरियल नंबर का जरूरत नहीं। एक बच्चा पूछा, सर मेरे से पूछा था, सर मैं यदि फाइनल अकाउंट बनाता हूं तो क्या मुझे नोट नंबर सीक्वेंस में मेंटेन करना है, क्योंकि बैलेंस शीट में स्टार्ट होता है वन टू थ्री और पीएल में तो हमारा हो सकता है पहले पीएल बना रहे हो तो पीएल में वन टू थ्री। आप देख रहे हो यहाँ पर डेप्रिसिएशन एंड एमोर्टाइजेशन का नोट नंबर वन है और पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस उनतीस एक नंबर तीस नंबर आप देख सकते हैं ना, इस तरीके से नोट नंबर है। तो आप ये आप नोट नोट्स दिया गया है, यानी कि ऐसा कुछ सीक्वेंस मेंटेन करने का ज़रूरत नहीं है, कोई फिक्स नहीं होता। ये आप बैलेंस शीट में ये देख लीजिए, आपका बैलेंस शीट में ऊपर में एसेट्स है, प्रॉपर्टी प्लांट इक्विपमेंट जो है वो आपका आ, नोट नंबर वन है, उसके नीचे कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस सब नोट नंबर वन में ही चल रहा है। तो that's why आपको नोट नंबर के लिए कोई मतलब ज़्यादा तकलीफ नहीं लेना है कि नोट नंबर हम एकदम सीक्वेंस में ही फॉलो करें। भाई प्रॉपर नोट्स दो, उसका रेफरेंस जिसको जाकर देखना होगा आप देख सकते हैं कि इसके नीचे काफ़ी ज़्यादा इन्होंने केवल ये सब नोट्स नंबर चल रहा है। देख लीजिए ये सब नोट नंबर चल रहा है, नोट्स, ये नोट्स टू अकाउंट्स है, सारा नोट्स टू अकाउंट्स है, ये नोट्स टू अकाउंट्स है, सारा आप देख सकते हैं। इतना बड़ा डिटेल्स में बनता है। आप तो एकदम छोटा सा सिंपल करते हो, जब आप शेड्यूल बनाते हो ना या नोट्स टू अकाउंट्स बनाते हो तो बहुत छोटा सा एक पार्ट करते हो, ऐसा नहीं है कि आप पूरा, तो मतलब एक देखना चाहिए कि एनुअल रिपोर्ट आप देख लीजिए, you will develop an idea. तो प्रैक्टिकली इसे अपने क्या करते हैं कैसे करते हैं एक आपको आइडिया हो जाएगा, कॉन्फिडेंस तब आएगा। अदरवाइज आप बुक्स पढ़ेंगे, इंस्टीट्यूट का मैट पढ़कर मैं बोलूँगा नहीं नहीं शेयर कैपिटल को कोई ज़रूरी नहीं है कि वन ही दे, तो आप बोलेंगे नहीं नहीं सर इंस्टीट्यूट के मैट में तो सभी जगह वन ही किया है और पीएल में हमेशा उसके बाद स्टार्ट किया है। भैया वो तो छापने जब टीचर बना लिया तो नंबर सजा लिया, बनाते समय तो पता नहीं चलता है ना कि किसका नंबर क्या आएगा, जो आपके सामने पहले आता है उसको दे देंगे आप। तो that's why आप नोट नंबर, हाँ ये जो यहाँ पे नोट चलता है वो सब सीक्वेंस में रहता है, नोट्स नंबर में आगे पीछे नहीं करते हैं। वहाँ पर जो नोट नंबर दे रहे हैं स्टेटमेंट में वो अलग हो सकता है, बट यहाँ पे नोट नंबर सब सीक्वेंस में चल रहा है, अदरवाइज ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाएगा, अनऑर्गेनाइज्ड फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोला जाएगा। ओके, सो ये आपको मैं अब रिलायंस इंडस्ट्रीज़ का आज का चार्ट दिखा रहा हूँ। ये है आज का प्राइसिंग। मैंने बताया था कि इक्कीस हंड्रेड के आसपास उसका दाम चल रहा है, रिजल्ट आया था और यस्टरडे रिजल्ट आया था एंड उसका इम्पैक्ट आज पड़ा कि प्राइस जो है वो अराउंड आज फॉल किया है दो परसेंट के करीब में। You can see two zero six seven पर आज क्लोज हुआ है। ये आज का डेट आप देख सकते हैं, आज इकतीस जुलाई है, फ्राइडे, आज का ये प्राइस दिख रहा है आपको टू ज़ीरो सिक्स सेवन। यहाँ पर आप देखेंगे ये चार्ट है आपका, ये चार्ट आपका एक महीने का चार्ट दिखाई दे रहा है शायद, ठीक है। और या एक साल का है। मैं चार्ट पे नहीं ध्यान दे रहा हूँ, मेरा भी टारगेट है जो वो बताना। आप देखिए यहाँ पर भी जो समरी में है आपको यहाँ पर भी ईपीएस दिखाई दे रहा होगा, आपको दिख रहा होगा ईपीएस, और यहाँ पर आपको स्टैंड अलोन पे ईपीएस दिखाई दे रहा है 45। ये अलग-अलग साइड का अलग-अलग पैरामीटर होता है, ये इस पे कभी भी मत जाइएगा, कंपनी का ईपीएस पढ़िएगा, वहीं से आपको सही मिलेगा। आप बोलेंगे कि मनी कंट्रोल के ईपीएस पर हम लोग आ, सही डिसीजन ले सकते हैं, तो मेरे हिसाब से वो एक गलत डिसीजन होगा। You can not जज on the basis of money control का रिसर्च या ऑन the basis of जो दूसरा साइट है stock age and so many आपका ऐप है जिसके थ्रू आपको इन्फॉर्मेशन मिलता है वो सही है, ये बोलना मुश्किल है। आपको कंपनी का एनुअल रिपोर्ट देखना चाहिए, वहाँ पर आपको सही रिपोर्ट मिलेगा। ये सब साइट वाले लोग पैसा खा खा के अपने हिसाब से बना देते हैं और इनका अपना डेफिनेशन होता है। आप कंसोलिडेटेड देख सकते हैं, यहाँ पे कंसोलिडेटेड दिखा रहा है ईपीएस 58.2, 58.2। अब देखिए कंपनी वहाँ पे दिखा रहा था स्टैंड अलोन 40, ये 55, यहाँ पर स्टैंड अलोन 45, अब मैच ही नहीं कर रहा है ना, तो आप देखेंगे कि डिफरेंस हो गया, यहाँ पर 45 वहाँ पर 55, 10 का भैया क्या जी का डिफरेंस आ गया। कंसोलिडेटेड मतलब जियो वगैरह का सब मिलाकर 58.2 आ रहा है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 58.2, जबकि इंडस्ट्री का पी रेशियो भी आपको दिखाई दे रहा होगा 41 point, 41.49 इंडस्ट्री का पी रेशियो है और इसका 58.2 है। तो इसे आप कंपैरिजन कर सकते हैं कि यदि इसी तरीके का कोई बिजनेस कर रहा है तो उस केस में ये अच्छा परफॉर्मर है, क्योंकि दुनिया का एवरेज चल रहा है 41.49 और इसका एवरेज चल रहा है 58.2, सो ये इसका परफॉर्मेंस कंपैरेटिवली बेटर है। अभी तक मैंने आपको जो बताया, यहाँ पे फेस वैल्यू है आपको दिख रहा है दस रुपया है, डिविडेंड यील्ड होता है और अर्निंग यील्ड होता है, ये आप एफएम में पढ़े होंगे, वहाँ पर भी आपको ये बताया गया होगा। मैं तो केवल आपको अकाउंट से रिलेटेड प्रैक्टिकल अप्रोच के हिसाब से बता रहा हूँ कि आखिरकार हम लोग क्यों ईपीएस करने जा रहे हैं। तो पहला बात, आपका अर्निंग पर शेयर जो आप निकाल रहे हैं, is it any accounting treatment? तो आंसर is no. हम कोई अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नहीं सीख रहे हैं। हम क्या सीखने जा रहे हैं? तो बहुत बेसिक सा चीज़, अर्निंग पर शेयर निकालने के लिए प्रिंसिपल क्या होगा। तो EPS basically A S twenty is guiding you for what, कि आपका अर्निंग पर शेयर निकालने का जो प्रिंसिपल है, प्रोसीजर है, वो आपका गाइडेंस मिलता है और किस किस को ईपीएस रिपोर्ट करना जरूरी है, ये अपने बात कर रहे हैं। तो ये सारा चीज़ हर कंपनी को तो करना ही है, अपने वही सब चीज़ अब यहाँ पर करने करेंगे कि किसके लिए ज़रूरी है किसके लिए ज़रूरी नहीं है। सो, अपने आ गए, अब अपने नोट्स लिखेंगे एक एक करके। बेसिकली आपका ए एस ट्वेंटी क्या करता है, क्या ऑब्जेक्टिव है, तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या है लिख लेंगे। सबसे पहले डालेंगे कॉपी में नोट्स ऑब्जेक्टिव्स। तो ऑब्जेक्टिव्स है prescribe, it prescribes Principle and principle and procedure for computation of earning per share and its presentation and its presentation. तो बेसिक आपका एस ट्वेंटी प्रेस्क्राइब करता है principle and procedure for computation of earning per share and its presentation. बिल्कुल न्यूमेरिकल बेस्ड ये चैप्टर है, ज़्यादातर आपका इसमें न्यूमेरिकल ही सम्स आएंगे और इसमें आपको आ, यही सब गाइडेंस किया जाएगा कि आप कैसे कैलकुलेट करेंगे। It focused on, it focused on on देखो न्यूमरेटर में अपने प्रॉफिट रखते हैं और डिनोमिनेटर में weighted average number of shares रखते हैं। तो ज़्यादातर अर्निंग में किसी को डिफिकल्टी नहीं आता है, बट आपका डिनोमिनेटर है जो weighted average number of shares है उसी के ऊपर इसका पूरा स्ट्रेस है कि आप number of weighted average number of shares निकालते समय किन किन बातों का ख्याल रखेंगे। तो it focused on denominator, denominator of EPS ratio. इससे फ़ायदा क्या होगा, why we are calculating EPS? तो आपने जो देखा था, मैं आपको दिखाया कि इससे क्या होगा कि इम्प्रूव कंपेरेबिलिटी, आप कंपैरिजन कर पाएंगे, इंफॉर्मेशन कैन बी आप जल्दी से निकाल पाएंगे या information can be retrieve quickly. आप इससे क्या कर सकते हैं, आप इससे एंटिसिपेशन कर सकते हैं कि आगे ये क्या करने वाला है। तो बेसिक इसमें क्या है कि दो ही आप मेन इसका अपने बोल सकते हैं कि इसका मेन फोकस है कि इम्प्रूव कंपेरेबिलिटी, ठीक है ना। तो पहला इसके क्या हो जाएगा, इसमें लिखेंगे आ, इसका एडवांटेजेस क्या है, तो EPS improve comparability of financial statements.
सो ईपीएस से फ़ायदा ये है कि आपका कंपेरेटिबिलिटी बढ़ जाता है, आप डेटा को इजीली कंपेयर कर पाते हैं और आप you can evaluate the performance. तो यहाँ पर इट इम्प्रूव्स कंपेरेबिलिटी एंड दूसरा एडवांटेज इसका क्या हो जाएगा, तो बोलते हैं सेकेंड एडवांटेज होगा कि interested person, interested person can take decision, can take decision on the basis of EPS। ठीक है, तो इसका ऑब्जेक्टिव ये क्लियर हो गया और इसका मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि ये प्रिंसिपल्स आपको प्रेस्क्राइब करता है। So it prescribe principle for computation of earning per share and presentation number one, and it improves comparability and number three आपका क्या होता है, जो इंटरेस्टेड पर्सन होता है उस बेसिस पर वो डिसीजन ले पाते हैं। स्कोप ये किसके लिए एप्लीकेबल है, तो अपने नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे स्कोप, और स्कोप में आप बताओ कि ये किसके लिए ज़रूरी है। तो स्कोप में हो जाएगा कि ये जो आप Ind A S, sorry, A S twenty जो आप पढ़ रहे हैं, इंड ए एस थर्टी थ्री है फाइनल में, अभी हम लोग इसे ए एस ट्वेंटी केवल इंटरमीडिएट के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। तो स्कोप में ये क्या है आपका, तो स्कोप है इसका अल्टीमेटली कि आ, ये किसके ऊपर एप्लीकेबल है। सो ऑल द कंपनीज, जो भी आपका basic EPS should be computed by all the companies, जो भी कंपनी बना है, इनकॉर्पोरेट हुआ है, उसको ये ईपीएस शो करना पड़ेगा। तो लिखेंगे basic EPS, basic EPS should be, should be disclosed, should be disclosed by all the companies. देखिए मेरा मैट पढ़ के कंफ्यूज मत होइएगा, उसमें ये जो लिखा हुआ है स्कोप में कि ये आपका किसके लिए है, तो ये लाइन आप कट कर दीजिएगा। मैं जो स्कोप लिखा रहा हूँ वो करिएगा, आप यहाँ वाला पे ध्यान मत दीजिएगा जो आपको मैट में मिला है। आपका यहाँ पर वहाँ पे लिखा हुआ है कि जो लिस्टेड है उसके लिए ईपीएस है, बट ऐसा नहीं है। अभी आपका आ, जो बेसिक ईपीएस है should be disclose by all the companies, जो अमेंडमेंट करके ये रूल्स हो गया। और दूसरा, and diluted EPS and, and there is, there is an exception, there is an exception For diluted EPS to SMCs, small medium size companies के लिए एक्सेप्शंस दिया गया कि वो डाइल्यूटेड ईपीएस नहीं दिखा सकते हैं, उन केवल एसएमसीज के लिए है। Otherwise basic EPS should be reported by all the companies. तो अपना ये स्कोप हो गया, ऑब्जेक्टिव क्या है, स्कोप भी हमारा क्लियर हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट इसमें जो ईपीएस कैसे निकलता है उसकी बात करेंगे और इम्पॉर्टेंट टर्म्स जो इसमें यूज़ किए जाएंगे वो हमें समझना है। तो यहाँ पर आपका ईपीएस होता क्या है, सबसे पहले अब आप ईपीएस लिख दो, earning per share, earning per share is equal to निकलता कैसे है, तो earning per share is equal to earning बहुत इजी है, आप देखो आप ऑलरेडी एफएम में ये सब चीज़ किए होंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका अर्निंग अवेलेबल, आप लिखोगे earning available to equity share holders, equity share holders. तो earning available to equity share holders यानी कि आप जानते हैं अच्छी तरीके से कि जो भी कंपनी प्रॉफिट कमा रही है सारा खर्चा मतलब उसमें से माइनस करने के बाद आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स आता है, फिर टैक्स प्रोविज़न होता है, टैक्स प्रोविज़न आप उसमें से माइनस कर दो, फिर जो बचा आपका वो अर्निंग है और उस अर्निंग में से आपको प्रेफरेंस डिविडेंड का, यदि प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स का भी उसमें क्लेम है तो preference share claim, preference share holders का डिविडेंड दे दो। प्रेफरेंस डिविडेंड देने के बाद जो बचता है that is the earning available to the equity share holders. तो यहाँ पे earning available to equity share holders divided by weighted average number of equity shares यहाँ पर आपका है। तो ये earning available to equity share holders में कोई कहानी नहीं है, आपका ए एस ट्वेंटी इसके लिए ज़्यादा कुछ म-, अ, मतलब, अ, गाइडेंस नहीं दिया है, वो तो हम लोग अभी निकाल देंगे कि earning available to equity share holders कैसे आएगा, जो मैं बोला वही लिख देना है, और weighted average number of equity shares कैसे निकालना है उसी के ऊपर पूरा ए एस ट्वेंटी का गाइडेंस है। तो यहाँ पर earning available to equity share holders divided by weighted average number of equity shares divided by weighted average, weighted average number of, weighted average number of equity shares divided by weighted average number of equity shares. तो आप weighted average number of equity shares से आप डिवाइड कर देंगे, you will get the earning per share. यहाँ पर आप earning available to equity share holders कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे earning available to equity share holders, earning available to equity share holders ये कैसे निकलेगा? तो बोलते हैं ये एकदम सिंपल है, आप यहाँ पे क्या करोगे, प्रॉफिट बिफोर टैक्स लिखो, प्रॉफिट बिफोर टैक्स या आफ्टर टैक्स लिख दो ना, अच्छा चलो लिख दिया तो रहने दो, प्रॉफिट बिफोर टैक्स, इससे आपने लेस किया tax provision, tax provision, tax provision less करने के बाद जो रिजल्ट आता है वो होता है आपका क्या, ये होता है आपका पैट, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जब आपको मिल गया तो पैट से आप क्या करते हो, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, उसके बाद आपका प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स यदि हुआ तो आपका प्रेफरेंस बोला हुआ रहे ना बोला हुआ रहे, आपको प्रेफरेंस डिविडेंड प्रोवाइड कर देना पड़ेगा। तो प्रेफरेंस डिविडेंड आप यहाँ से प्रेफरेंस डिविडेंड डिडक्ट करोगे, प्रेफरेंस डिविडेंड माइनस करने के बाद जो रिजल्ट आया वो रिजल्ट जो है वो कहलाएगा आपका अल्टीमेटली what, तो वो रिजल्ट कहलाएगा आपका profit available to the equity share holders. तो ये है आपका profit for equity share holders, equity share holders. तो अब ये जो प्रॉफिट अवेलेबल है ना, इसे ही हमें न्यूमरेटर में लेना है, यानी हमारा न्यूमरेटर निकल आया। न्यूमरेटर में कोई कहानी नहीं है, it's a very simple. Numerator में आप सीधा सा आ, मतलब प्रेफरेंस डिविडेंड हटाने के बाद जो प्रॉफिट अवेलेबल है इक्विटी शेयर होल्डर्स को वो, और that is अब न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में weighted average number of equity shares है। तो इसके साथ हमें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म समझना है, ठीक है, इंपॉर्टेंट टर्म्स और भी अपने को इस चैप्टर से रिलेटेड समझना है कि क्या होता है। तो इंपॉर्टेंट टर्म्स हेडिंग डालेंगे, इंपॉर्टेंट टर्म्स, और इंपॉर्टेंट टर्म्स में पहला जो आता है आपका प्रेफरेंस शेयर्स क्या है। तो मैं प्रेफरेंस शेयर्स पहले मैं बता दूं कि प्रेफरेंस शेयर्स क्या है, आपने बचपन में कभी पढ़ा होगा, वही यहाँ पर बात हो रहा है। तो प्रेफरेंस शेयर्स, प्रेफरेंस शेयर्स किसको कहते हैं? Those who have priority for repayment of capital, ठीक है, repayment of capital and payment of dividend, दोनों के लिए जिसका प्रायोरिटी रहता है उसी को अपने प्रेफरेंस शेयर्स कहते हैं। या यहाँ पे बोल सकते हैं other than ordinary equity shares are called preference shares. तो यही वाला डेफिनेशन लिखेंगे, अदर देन क्या, तो other than preference share holder share capital are those other than equity capital. So आप लिखेंगे अदर देन, एकदम शॉर्ट में लिखिए other than what, equity share capital. Equity share capital छोड़कर जो है वो प्रेफरेंस कैपिटल कहता है, कहलाता है। आप यहाँ पे लिख लेंगे it has, it has priority, priority for repayment of capital, repayment of capital and dividend and dividend over equity shareholders, equity shareholders. तो इक्विटी शेयर होल्डर्स के ऊपर इनका प्रायोरिटी रहता है, उसको अपने प्रेफरेंस शेयर्स कहते हैं। इक्विटी किसको बोलते हैं, इक्विटी शेयर्स किसको कहते हैं? बहुत अच्छा वर्ड है एक इक्विटी शेयर्स के लिए जिसका रेसिडुअल इंटरेस्ट होता है। इक्विटी शेयर्स क्या है? Those who have the residual interest is called equity shares. तो यानी कि इक्विटी शेयर्स का मतलब है have, have residual, residual interest. Interest का मतलब यहां पर अधिकार से है, यानी कि जिसका सबको ही को चुका देने के बाद जो बच जाता है उसको जो क्लेम करता है उसी को इक्विटी शेयर्स कहते हैं, उसी रेसिडुअल इंटरेस्ट होता है। अब ये डिबेंचर होल्डर्स का भी हो सकता है। आप बोलेंगे कि डिबेंचर होल्डर्स में हैव द रेसिडुअल इंटरेस्ट, कैसे? यदि डिबेंचर होल्डर्स बेसिकली आप समझ लो कि debenture holders are convertible into the equity, और वो यदि वो ऑप्शन ले लेंगे और मैंडेटरी ऑप्शन है कि हाँ वो इक्विटी में कन्वर्ट करा लेगा, तो उस केस में वो डिबेंचर होल्डर्स भी क्या कहलाएगा, आपका इक्विटी शेयर्स के इक्विवेलेंट हो जाएगा, क्योंकि वो कन्वर्टेबल है और मैंडेटरी कन्वर्टेबल है, तो, तो उस केस में उसका भी रेसिडुअल इंटरेस्ट हो जाएगा। यदि कोई लोन दिया है और ये बोल के देता है लोन कि मैं आपसे एकदम लास्ट में लूँगा, सब कुछ चुका देना और तब बचे तो मुझे देना, तो समझ लेने कि वो लोन आपका रेसिडुअल इंटरेस्ट में, आ, वो अल्टीमेटली हिस्सेदार है, तो that's why वो इक्विटी हो गया। तो इक्विटी का ये आप जब फाइनल लेवल पे पढ़ेंगे तो काफ़ी डिटेल्स में ये चीज़ डिटेल्स में बताया जाएगा। यहाँ पर आपको समझना है इक्विटी शेयर्स का मतलब आ, जो प्रेफरेंस नहीं है। यहाँ पर आप ऐसे बोल सकते हैं, मैंने बहुत अच्छा बात बोल लिखा है, have residual interest are called equity shares, ये हो गया हमारा। नेक्स्ट होता है तीसरा टर्म जो हमें सम-, समझना है वो है आपका financial instrument. Financial instrument, financial instrument का मतलब हो गया कुछ भी, जैसे आप जानते हैं cash, share certificate, debenture certificate, share warrants, ESOS, यानी कि एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम भी दिया जाता है, वो भी आपका फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट है, जिसके अंदर में सामने वाला को ऑप्शन दिया जाता है कि you may take the shares of the company. तो ये क्या हो गया, फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट हो गया। तो फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट का मतलब कैश भी हो सकता है, शेयर सर्टिफिकेट भी हो सकता है, ईसॉस भी हो सकता है, शेयर वारंट्स भी हो सकता है। ये सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट को अपने शेयर इंस्ट्रू मतलब फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट कहते हैं। तो it includes, it includes followings.
ठीक है, it includes followings: a contract which gives rise rights which gives rights to have financial assets financial assets to one entity and financial <coughs> liabilities financial liability to other organization. यहाँ पर ये लाइन कट कर दीजिए। It includes a contract which give rights to have financial assets to one entity and financial liability to other organization. यानी कि एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हो रहा है जिसमें एक जन के पास एसेट्स आने वाला है तो वही दूसरे के लिए लाइबिलिटीज बनने वाला है। फॉर एग्जांपल यदि मैं बोलूं कि एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम आपने किया हुआ है तो आप देखिए ठीक से उसमें किसके लिए एसेट्स है और किसके लिए लाइबिलिटीज है, तो आप ठीक से देखो तो वो चीज़ कंपनी को देना पड़ेगा। तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से employee stock option outstanding is a liability, ठीक है, और उसके बदले में अल्टीमेटली वो जो इंस्ट्रूमेंट उन्होंने दिया है उसके अगेंस्ट में बाद में शेयर इशू करना पड़ेगा। तो वो आपका अल्टीमेटली क्या हो गया, एक जन के लिए लाइबिलिटीज बन रहा है वो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से, और वही एम्प्लॉय के पॉइंट ऑफ व्यू से वही क्या हो जाएगा, एसेट्स बन जाएगा। वैसे ही शेयर वारंट्स होता है, शेयर वारंट्स में भी ऑप्शन होता है कि सामने वाला क्या कर सकता है, उस इंस-, आ, उस इंस्ट्रूमेंट को वो इक्विटी में कन्वर्ट करा सकता है। तो बोलते हैं in the share warrants also सामने वाला क्या कर सकता है कि उसे इंस्ट्रूमेंट को कन्वर्ट करा सकता है इक्विटी में, तो उस केस में वो भी अल्टीमेटली फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट होगा। आप देखा करो employee stock option scheme cash में भी सेटल हो सकता है, इक्विटी सेटल्ड होता है एंड कैश सेटल्ड होता है। कैश सेटल में क्या होता है कि सामने वाला को अपने क्या करते हैं, जो एप्रिसिएशन होता है वैल्यू में, मान लो एम्प्लॉय को हमने वो ऑप्शन दिया जब उसका दाम चल रहा था मार्केट में सौ रुपये का, एम्प्लॉय ने ऑप्शन, एम्प्लॉय को ऑप्शन दिया गया वही चीज़ फोर्टी में। अब यही चीज़ मार्केट में आगे जाकर सपोज कर लीजिए कि ये अमाउंट हो गया सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी, सात सौ पचास रुपये हो गया। तो एम्प्लॉय को बोला गया है कि कैश सेटल, मतलब हम इक्विटी तो आपको नहीं देंगे, बट बीच का डिफरेंस जो है ना, इस दोनों के बीच में जो डिफरेंस है साढ़े छः सौ रुपये आपका बनता है, साढ़े छः सौ बनता है और चालीस मैं आपसे लेने वाला हूँ, तो साढ़े छः सौ माइनस चालीस, सिक्स हंड्रेड एंड टेन आपको मैं कैश में दे दे रहा हूँ। ये हुआ कैश सेटल्ड। कैश सेटल में क्या होता है कि कंपनी जो डिफरेंस एप्रिसिएशन होता है वो एप्रिसिएशन ऑफर करती है, माइनस जो सामने वाला से चार्ज करना है, तो फोर्टी रुपीज़ में सामने वाला को ये ऑप्शन गया था, तो सेवन फिफ्टी माइनस हंड्रेड, तो फोर्टी रुपीज़ आपका six hundred and six hundred and ten, जो सिक्स हंड्रेड एंड टेन है वो सिक्स हंड्रेड एंड टेन अपने को देना पड़ेगा, that is cash settled. Equity settle में क्या होता है कि कंपनी फोर्टी रुपीज़ ही लेती और बदले में शेयर्स दे देती, जिसका मार्केट में दाम चल रहा हो रहा चल रहा है सेवन हंड्रेड एंड फिफ्टी। तो इमटेरियल ना कंपनी के लिए तो साढ़े सात सौ नहीं आएगा, कंपनी को तो मिलेगा हाथ में वही चालीस रुपये जिसमें वो वादा किया था। जब वादा आपने फोर्टी रुपीज़ में एक बार कर दिया तो वादा से आप पीछे मत मुंह मोड़िए, ठीक है। आप वादा यदि तोड़ेंगे तो आप चाइना कहलाएंगे, because China आप जानते हैं हर समय वादा करके तोड़ देता है, वो बोलता कुछ और है और करता कुछ और है, कभी भी ट्रस्ट नहीं कर सकते। तो that's why यहाँ पर ये फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के अंदर में इस तरह का कॉन्ट्रैक्ट जैसे एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम हुआ, वो भी आपका फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट के अंदर ही आता है। समझ गए होंगे ये बात, आपको फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट समझ में आया। तो फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में क्या-क्या इंक्लूड होता है अपने यहाँ पर लिखेंगे कि फिनेंशियल इंस्ट्रूमेंट में which gives rights to have financial assets. तो यहाँ पर एक टर्म आ गया फाइनेंशियल एसेट्स और दूसरा आ गया फाइनेंशियल लाइबिलिटीज। तो फाइनेंशियल एसेट्स आपका कब होगा, अब उसकी बात करें तो यहाँ पर आप लिखेंगे फाइनेंशियल एसेट्स, नंबर फोर लिखेंगे फाइनेंशियल एसेट्स। तो फाइनेंशियल एसेट्स में आपका क्या आएगा, तो बोलते हैं कैश, कैश। तो फाइनेंशियल एसेट्स इंक्लूड्स कैश। दूसरा क्या होगा, तो दूसरा आपको समझना होगा अच्छे ढंग से, यानी कि यदि मान लो एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम ही सोचो, ठीक है ना, क्या सोचने बोल रहा हूं, एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम, आप खुद को एम्प्लॉय समझो, अपने आप को क्या सोचो, एम्प्लॉय। और आपका ये चैप्टर पढ़ा हुआ मैं ये मान के चल रहा हूं, तो तब आप जाके ये एएस कर रहे हो, तो आपका एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम में आप अपने आप को एम्प्लॉय मान के चलो। मैंने आपको शेयर ऑफर किया है फोर्टी रुपीज में, दस साल के बाद कंपनी का शेयर का दाम चल रहा पंद्रह रुपए, पंद्रह रुपए में, पंद्रह रुपए में, तो क्या आप वो ऑप्शन खरीदोगे या वो ऑप्शन को नेग्लेक्ट करोगे, नहीं लोगे, you won't exercise the option. तो इसका मतलब क्या हो गया कि आप उसे तभी करोगे जब वो फेवरेबल हो, जब आपका वो फेवरेबल हो। फेवरेबल होने का मतलब आपको फायदा दिलाएगा तो कंपनी को तो नुकसान होगा ना, कंपनी को वो खर्चा देना पड़ेगा ना। सो दैट्स वाई आपके लिए वो फेवरेबल हो तो आपके लिए वो फिनेंशियल एसेट है, लेकिन वही कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो अनफेवरेबल है तो कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से वो क्या है, फिनेंशियल लायबिलिटी है। तो एक जन के लिए वो फिनेंशियल एसेट्स है तो दूसरे के लिए वही फिनेंशियल लायबिलिटीज है। आप साथ साथ दूसरा ही पार्ट भी समझ रहे हैं कि वो फिनेंशियल लायबिलिटीज भी हो सकता है। तो financial assets includes what, favourable option, favourable option, ठीक है ना, favorable options to have assets, to have assets यानी कि कंटिंजेंट एसेट्स। ये अपने favourable options to have assets हो गया, ये आपका फाइनेंशियल एसेट्स में हम लोग बात कर रहे हैं। तो फाइनेंशियल लायबिलिटीज में क्या हो जाएगा, तो फाइनेंशियल लायबिलिटीज का मतलब हो गया आपका नंबर फाइव, यहाँ पे दो लाइन का स्पेस रखिएगा, number five financial liabilities, financial liabilities में क्या लिखेंगे अपने, तो बोलते हैं फाइनेंशियल लायबिलिटीज में हो जाएगा अनफेवरेबल ऑप्शन। तो अनफेवरेबल ऑप्शन, अनफेवरेबल ऑप्शन जो स्टडी मैट में मैं वो पार्ट भी पढ़ा दे रहा हूं आपको, ताकि यहां पर अपने मैंने समराइज वे में लिखा, financial assets in any in any assets that is cash, contractual rights to receive cash और another financial assets from another enterprise. यानी कि आपके पास राइट्स है टू हैव what, cash पाने का या फाइनेंशियल एसेट्स पाने का। तो यहाँ पर अपने आ, ये जो लिखे favourable options to have assets, एक पॉइंट और लिख रहे हैं वो अभी अब कवर नहीं हुआ, to have contract to have cash और फाइनेंशियल एसेट्स। हालांकि मेरा टू नंबर पॉइंट्स बहुत स्ट्रांग है, उसी में कवर्ड है, आप देख लीजिए। A contractual right to exchange financial instrument with another enterprise under conditions that are potentially favorable. ठीक है, तो फेवरेबल होने का मतलब मैंने आपको बहुत अच्छे से, आप यहाँ पर लिख सकते हैं favourable options to have assets, यानी आप यहाँ पर एग्जांपल में लिखेंगे क्या, ESOS, employee stock option scheme, employee stock option scheme. और फोर्थ नंबर में एक पॉइंट लिख लेंगे, that is share warrants, share warrants, Share warrant, share warrants में भी क्या होता है, you have the rights to have the shares. तो आप वहां पर क्या कर सकते हैं, तभी वो ऑप्शन एक्सरसाइज करेंगे जब आपको लगे कि मार्केट में वो शेयर का दाम जिस दाम पे कंपनी ने आपको वादा किया देने का उससे ऊपर चल रहा है। फॉर एग्जाम्पल अभी आपने देखा होगा रिलायंस शेयर का प्राइस बहुत जल्दी से ऊपर भागा, तो आपने देखा उसके अंदर में फेसबुक वाला इन्वेस्टमेंट किया, उसके अंदर में और भी बहुत सारी कंपनी जो है वो इन्वेस्ट की। आप जाके देखेंगे रिसेंट मार्च अप्रैल में, मई में ये कितनी सारी कंपनी उसमें इन्वेस्टमेंट की है। As a result of which जो रिलायंस का जियो का शेयर है, जियो तो सब्सिडियरी है उसका, तो रिलायंस का शेयर का प्राइस ऊपर के तरफ गया। तो वहाँ पर क्या है, जिन लोगों ने अभी आप बोलेंगे कि जो लोग मार्च महीने में शेयर खरीदा ग्यारह सौ रुपये के भाव में उनके शेयर मिला या बारह सौ रुपये के भाव में मान लो, तो उन्होंने बारह सौ में खरीदा, अभी दो हज़ार हो गया, बेच के निकल लेंगे, अभी तो उनका रुपया डबल हो गया, उन्होंने पाँच हज़ार करोड़ डाला था, अभी दस हज़ार करोड़ हो गया, बहुत बड़ा रकम है, निकल लेते हैं। बोला ऐसा नहीं कर सकते, वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होता है, लॉक इन पीरियड होता है, आप इतने साल तक नहीं बेचेंगे, तो that's why. और वैसे लोग जब इन्वेस्टर आते हैं तो उस कंपनी में लोगों का ट्रस्ट बढ़ता है और लोग उससे और जुड़े हुए रहने चाहते हैं और नए नए इन्वेस्टर्स आते हैं। तो that's why share warrants मतलब फेवरेबल कंडीशन रहेगा तभी जाकर अल्टीमेटली उसे अपने फिनेंशियल एसेट्स कहेंगे। और फिनेंशियल लायबिलिटीज का मतलब हो गया अनफेवरेबल ऑप्शंस, जो आपके ऊपर ऑब्लिगेशन आने वाला है वही इसका ऑपोजिट, यानी कि जो फिनेंस जिसमें आपको कॉन्ट्रैक्ट जहां पे आपको कैश देना है, कॉन्ट्रैक्ट जहां पर आपको क्या करना है, एसेट्स देना है, जहां पर कॉन्ट्रैक्ट ऐसा जहां पर आपको शेयर इशू करने हैं, तो ये आपका financial liabilities is the reverse of the financial asset जो आप यहाँ पे कर रहे हैं उसी का ऑपोजिट हो जाएगा आपका फाइनेंशियल लायबिलिटीज। और यहाँ पर आप लिखेंगे contract to contract to give cash और एक्सेप्ट फाइनेंशियल लायबिलिटीज और एक्सेप्ट फाइनेंशियल लायबिलिटीज, ठीक है। तो बेसिक बात है, अनफेवरेबल है आपके लिए, वो ऑब्लिगेशन आ रहा है, ये चीज क्लियर है, और आपका इसे फाइनेंशियल लायबिलिटीज कहते हैं। नेक्स्ट हमें जो टर्म समझना है एक होता है फेयर वैल्यू। फेयर वैल्यू क्या होता है, आप कहीं ना कहीं इसे बहुत जगह पे पढ़े होंगे फेयर वैल्यू। तो यदि हम लोग बात करें कि शेयर का फेयर वैल्यू कैसे निकलता है, तो फेयर वैल्यू होता है कि it is an exchangeable value between the two person, two knowledgeable person in an arm length transaction, यानी कि दोनों पर्सन कहीं ना कहीं कनेक्टेड नहीं होने चाहिए, कनेक्टेड नहीं होने चाहिए, तब जाकर अपने उसको बोलते हैं कि वो जो वैल्यू होता है एक्सचेंजेबल वैल्यू, उसे हम लोग फेयर वैल्यू कहते हैं। तो फेयर वैल्यू में लिखेंगे it is an exchangeable value, it is an exchangeable value between two knowledgeable person To knowledgeable person in an arm length transaction. In an arm length transaction. तो अपने जो इंपॉर्टेंट टर्म्स है, आ, in an arm length transaction मतलब कि दोनों कनेक्टेड नहीं होना चाहिए। यदि मैं मान लो कि मैं अपनी मम्मी से कोई एसेट्स खरीदता हूँ तो मम्मी मेरे को तो डिस्काउंटेड प्राइस में देगी, तो दोनों इंटरेस्ट मतलब क्या है कनेक्टेड पर्सन हो गए, आर्म लेंथ ट्रांजेक्शन इसको नहीं बोला जाएगा। लेकिन एक थर्ड पार्टी से जब मैं कोई एसेट्स खरीदूंगा तो वो थोड़ी मेरे को डिस्काउंटेड पे देगा, वो तो मार्केट रेट में बेचना चाहेगा, वो चाहेगा ज़्यादा से ज़्यादा वैल्यू हमसे फेच करे एंड मैं चाहूँगा कम से कम उसका कॉस्ट इनकर्ड करूँ। तो उस केस में जो आपका, अ, प्राइस होगा, जो एक्सचेंज वैल्यू होगा, उसको अपने बोलते हैं फेयर वैल्यू। तो फेयर वैल्यू के लिए दोनों पार्टी एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं होने चाहिए, ठीक है। फिनेंशियल लायबिलिटीज हो गया और अब हम लोगों को ठीक है बाकी हो गया। अब हम लोगों को एक टर्म है पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स, ये टर्म यूज करेंगे तो ये भी आप लिख लेंगे potential equity shares. Potential equity shares क्या होता है, जो कि आ, जैसे एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम है तो that will be converted into the equity, तो कंपनी को ही शेयर्स इशू करने पड़ जाएंगे, तो उस केस में वो जो शेयर है ना एम्प्लॉय स्टॉक ऑप्शन स्कीम वाले में, वो आपका पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स हो गया। वैसे और कोई आपका जगह होगा जहां पर अपने को इक्विटी शेयर्स इशू करना पड़ सकता है तो उसे अपने पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स बोलेंगे। जैसे कि शेयर वारंट्स में, शेयर्स में भी इशूड, डिबेंचर जो है वो कन्वर्टेबल पोर्शन है, लाइक प्रेफरेंस शेयर्स कन्वर्टेबल है, तो जो कन्वर्टेबल पोर्शन है that will be वो जो पोर्शन कन्वर्टेबल है इनटू the equity, उसी को अपने पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स कहते हैं। तो यहां पर आप पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स का मतलब क्या है कि, आ, the holder of instrument, the holder of instrument, holder of any instrument, या इंस्ट्रूमेंट लिखो, have option, have option to get equity shares. यदि holder of instruments have option to get equity shares तो उसी को अपने पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स कहेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर अपने केसेस लिख सकते हैं कि कितना एग्जाम्पल हो सकता है। तो आपका यहाँ पर आपका एग्जाम्पल नंबर 1 आएगा, that is employee stock option scheme equity settled. क्या होगा? इक्विटी सेटल्ड। क्या सेटल्ड होगा तो नहीं, इक्विटी सेटल्ड, जहां पर इक्विटी शेयर्स देंगे अपने। नंबर 2 अपने बात करें तो इसके अंदर में और क्या आ जाएगा, तो इसके अंदर में आ जाएगा आपका शेयर वारंट्स, जहां पर इंस्ट्रूमेंट होल्डर के पास ऑप्शन होता है, ऑब्लिगेशन नहीं होता है, वो चाहे तो ले सकता है, वो चाहे तो ना ले। तो शेयर, अ, वारंट्स, शेयर वारंट्स। फिर होता है आपका तीसरा जो होता है आ, जो कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स होता है, तो आप लिखेंगे कन्वर्टेबल, कन्वर्टेबल प्रेफरेंस शेयर्स। ये हो गया आपका तीसरा, fourth example convertible debentures, convertible debentures. तो बस ये हो गया हमारा जो पोटेंशियल इक्विटी शेयर्स अपने किसको कहते हैं। तो ये सारे और भी यदि वैसा हुआ एम्प्लॉय, मतलब और भी कोई ऐसा स्कीम आया जहाँ पर अपने को शेयर्स देना पड़ता है तो वो सारा आ जाएगा। एग्जाम्पल जब आपको याद आए लिख लीजिएगा, बट मोर और लेस जो मुझे ध्यान आया मैंने लिख दिया है। ऐसा आपका कोई ये, आ, एग्जॉस्टिव लिस्ट नहीं है, आपको आगे जो याद आए आप यहाँ पे डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट अब हम लोग का फोकस रहेगा कि हम लोग अब डिनोमिनेटर के ऊपर फोकस करेंगे, how to get the weighted average number of equity shares. तो आप अगला हेडिंग डालेंगे weighted average number of equity shares, ठीक है, हेडिंग डालेंगे weighted average number of equity shares. Weighted average number of equity shares में हम लोग अलग-अलग केसेस करेंगे। जब हमारा शेयर्स फुल्ली पेड अप हो, जब हमारा शेयर्स पार्टली पेड अप हो, ठीक है, और यहाँ पर हम लोग लेके चल रहे हैं और अपने डिफरेंट वोटिंग राइट्स वाला तो नहीं है केसेस, बट फिर भी अपने ए एस ट्वेंटी कर रहे हैं, तो जो जो आएगा सब हम लोग केस करने जा रहे हैं। तो आपका पहला केस इसमें मैं करने जा रहा हूँ, केस वन, हेडिंग डाल देंगे case one, case one, case one when shares are fully paid up. जब शेयर्स फुल्ली पेड अप है तो how to get the आपका weighted average number of shares. तो इस when shares are fully paid up आपको कैलकुलेट करने के लिए अपने एग्जाम्पल से ही इस बात को क्लियर करेंगे। एक एग्जाम्पल रख रहे हैं नंबर वाइज अपने वो पहले वही एग्जाम्पल क्लियर कर लेते हैं। पहला है आपका first April, first April 2019, opening balance दिया हुआ, opening balance 10,000 equity shares of rupees 10 each fully paid up, fully paid up. ये हो गया आपका 1/4/19 का कहानी। बीच में चेंजेस हो रहा है आपका। सपोज कर लीजिए नेक्स्ट अपने लिख रहे हैं कि ऑन फर्स्ट सितंबर 2019 इशू किया है, issued issued say 4000 equity shares of rupees 10 each fully paid up और फर्स्ट नवंबर 19 बाईबैक कर लिया तो शेयर्स बाईबैक से 2500 शेयर्स बाईबैक कर लिया। Calculate weighted average number of shares, अपने को पूछ रहे हैं क्वेश्चन में calculate weighted average number of shares. आपको weighted average number of shares निकालने हैं इस एग्जाम्पल से। तो यदि मेरा ये एग्जाम्पल है जिसमें हमसे पूछ लिया कि आपको weighted average number of shares calculate करके बता देने हैं, तो अपने इस एग्जाम्पल को सॉल्व करेंगे। Calculate weighted average number of shares, दो तरीका है कैलकुलेट करने का, ठीक है। मैं टाइमलाइन लेकर इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ कि कब क्या हुआ वो आप टाइमलाइन देखो, और आपके लिए दोनों तरीका मैं टाइमलाइन पे इलाबोरेट कर दूंगा। आपको यहाँ पे पीरियोडिक वेटेज देना है आपको, तो ये बहुत ही आसान है, कोई प्रॉब्लम इसमें होता नहीं है। ये समझ लो कि हम लोग फर्स्ट मेथड यहाँ पे सॉल्व कर रहे हैं। ये है आपका टाइमलाइन, और इस टाइमलाइन पर अपने सबसे पहला फ्लैग लगा रहे हैं क्या चीज़ का, तो बिगिनिंग का, और ये फ्लैग लगा रहे हैं एंड का, ठीक है। बिगिनिंग में मतलब कि हमारा फर्स्ट अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल 19 और क्लोजिंग डेट यानी कि thirty first March twenty, thirty first March twenty, ये हमारा बिगिनिंग और एंड हो गया। हमारे पास बिगिनिंग में ओपनिंग बैलेंस था, वो भी अपने लिख देंगे। तो हमारे पास ओपनिंग बैलेंस कितने का था, वो नंबर ऑफ शेयर्स लिखिए। तो ओपनिंग बैलेंस आपके पास शुरू में था यहाँ पर टेन थाउजेंड शेयर्स, टेन थाउजेंड शेयर्स आपके पास था, और आपने फर्दर इशू किया है, वो डेट डाल दीजिए, उसका भी फ्लैग लगाइए, और आप उसका फ्लैग लगा रहे हो कि आपने फिर से शेयर इशू किया है, that is on first September को आपने शेयर इशू किया, और फर्स्ट सितंबर को आपने कितने का शेयर इशू किया है, वन नाइन नाइनटीन, और कितना शेयर इशू किया है तो चार हज़ार शेयर्स और इशू कर लिया, फोर थाउजेंड शेयर्स। और आपने बाईबैक कर लिया है वन इलेवन नाइनटीन को, तो फिर से आप एक फ्लैग लगाएंगे बाईबैक करने का, तो आपने बाईबैक किया है वन इलेवन नाइनटीन को कितना शेयर्स बाई बैक किया, two five double zero shares, two five double zero shares. अब आप अच्छी तरीके से देखिए, हम लोग यहाँ पर weighted average number of shares निकालना चाहते हैं, तो आपको क्या करना है, number into time weight, number into time weight आपको मल्टीप्लाई करेंगे, you will get the weighted average number of shares. तो आपको क्या करना है, weighted average number of shares होता क्या है, तो weighted average number of shares is equals to number of shares multiplied by time weight. आप यदि देखो तो फर्स्ट का जो पीरियड वेट है या टाइम वेट है फर्स्ट, तो ये हमारा दस हज़ार शेयर्स यहाँ से यहाँ तक आप देख सकते हो ना, ये पोर्शन तक हमारा दस हज़ार शेयर्स रहा। तो आप कैलकुलेट करना शुरू करो, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, नहीं नहीं नहीं, सितंबर नहीं हुआ है, तो आपको रुकना है अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर नहीं लेना है, यानी कि फाइव मंथ्स। तो इसका मतलब है कि पाँच महीने। सर इतना बच्चा वाला कैलकुलेशन आप हमसे आप कर रहे हो इतना धीरे धीरे, अरे ठीक है ना, सीखना है ना आपको। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, weighted average number of shares निकालना है। तो how will get the weighted average number of shares. तो सिंपल, तो पहला वाले में आप देख सकते हैं यहाँ से यहाँ तक जो टाइम है, एक मेथड ये है, मैं दो अल्टरनेटिव वे से करके दिखाऊंगा। तो पहला मैं बता रहा हूँ, यहाँ से यहाँ आपका टाइम फाइव मंथ्स है, ये फाइव मंथ्स है, मैंने लिख दिया फाइव मंथ्स। तो यदि मुझे निकालना हो तो ओपनिंग मैं ऐसे लिखूंगा, weighted average number of shares जो शुरू में है दस हज़ार शेयर्स और दस हज़ार शेयर्स का टाइम वेट है five by twelve, five by twelve. फिर इसके बाद हमारा प्लस, तो शेयर्स खत्म तो हुआ नहीं, उसके बाद मेरा टोटल नंबर ऑफ शेयर्स क्या हो गया, ये टेन थाउजेंड, ये टेन थाउजेंड प्लस ये फोर थाउजेंड मिलकर इसके आगे मेरा कितना रहेगा, ये टेन थाउजेंड प्लस ये टेन थाउजेंड प्लस ये फोर थाउजेंड, इसके आगे मेरा कितना रहेगा फोर्टीन थाउजेंड, इसके आगे मेरा फोर्टीन थाउजेंड रहेगा। तो इसका मतलब है ये टाइम अब आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत है। तो यहाँ से यहाँ तक का आपका टाइम कितना है वो देखिए, तो यहाँ से यहाँ तक मेरा टाइम कितना बनता है तो आप कैलकुलेट करेंगे। ओके, सितंबर अक्टूबर सिर्फ दो महीना ही है, तो you will write two months, यहाँ पे लिखेंगे टू मंथ्स, दो महीना है। तो आप क्या करेंगे यहाँ पर plus fourteen thousand shares, fourteen thousand shares multiplied by कितना बाई कितना, तो हो जाएगा आपका two by twelve, two by twelve.
ठीक है, इसके आगे हमारा 2500 शेयर्स बायबैक हुआ है। आप ध्यान रखिएगा कि ये जो था ना वो बायबैक था, बायबैक था। बायबैक का मतलब हो गया कि कंपनी ने शेयर्स परचेस कर लिया मार्केट से। हालांकि देखिए प्रैक्टिकली ये पॉसिबल नहीं है कि उसी ईयर में आपने इशू किया उसी ईयर में बायबैक कर लिया, बट हम लोग weighted average number of shares निकालने के लिए, सीखने के लिए ऐसा कर रहे हैं, बट प्रैक्टिकली आप लीगली ऐसा कर ही नहीं सकते हैं। तो सेम ईयर में इशू करके सेम ईयर में बायबैक कर रहे हैं, not possible, वो सही नहीं होता है। तो यहाँ पर अब आप क्या करेंगे, इसके आगे यदि जाएंगे तो you will find इसके आगे हमारा कितना महीना है वो देख लीजिए। तो बोलते हैं इसके आगे यदि मैं जाता हूँ तो यहाँ से यहाँ तक मेरा कितना महीना हो रहा है, तो नवंबर पूरा, दिसंबर, जैन, फेब एंड मार्च, फाइव मंथ्स होता है। तो ये आपका फाइव मंथ्स है, ये फाइव मंथ्स है। तो ये पाँच महीना। अभी इसके पहले यहाँ तक आपको अच्छी तरीके से पता है कि यहाँ दस हज़ार था, प्लस आपका फोर थाउजेंड हुआ, फिर माइनस ढाई हज़ार यदि कर देंगे तो रिजल्टिंग फिगर मेरा इसके आगे कितना जाएगा, तो चौदह हज़ार माइनस ढाई हज़ार is equal to कितना, ग्यारह हज़ार पाँच सौ। तो इसके आगे तो मेरा ग्यारह हज़ार पाँच सौ ही जाएगा ना, तो इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड शेयर्स ही हम लोग यहाँ पर कंसिडर करेंगे। तो इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसके आगे आपका होगा plus, plus eleven thousand five hundred multiplied by five divided by twelve. Eleven thousand five hundred shares multiplied by five divided by twelve. अब आप देखो यहाँ पे कैलकुलेटर चलाओ, आपका दस हज़ार इंटू दस हज़ार multiplied by five divided by twelve करेंगे तो resulting figure is four one six six, four one six six point six seven plus यहाँ पर हो गया fourteen thousand, fourteen thousand into two by twelve, तो ये हो गया आपका two three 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 point three three plus eleven thousand five hundred, eleven thousand five hundred divided by twelve multiplied by five is equal to कितना, four seven nine one point six six. तो अब सॉल्व करेंगे, सबको ऐड कर दीजिए, क्या आया four one six six point six seven plus two three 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 point three three plus four seven nine one point six six. The resulting figure is eleven thousand two ninety one point six six, eleven two nine one point six six. Approximate result होगा इलेवन टू नाइन्टी टू।
तो 11,292 शेयर्स हो गया। Weighted average number of shares ऐसे निकलता है। अभी आगे हम लोग देखो यहाँ पर आगे चलेंगे तो नेक्स्ट हमारा क्या हो जाएगा, फिर से हमको weighted average number of shares alternative method से निकालना है। तो मैं ये पिक्चर ऐसा फिर से एक ड्रॉ कर लेता हूँ अल्टरनेटिव वे में, अल्टरनेटिवली, ठीक है। और अल्टरनेटिवली हम लोग सॉल्व करेंगे तो फिर से टाइमलाइन बना लेते हैं एक। ये टाइमलाइन हमारा है, इस टाइमलाइन पर अपने शो कर रहे हैं पूरा पिक्चर। इस पिक्चर में अपने फ्लैग लगा देंगे। सबसे पहले पहला फ्लैग ईयर बिगनिंग का और दूसरा फ्लैग ईयर एंड का। बीच में जो कहानी हुआ है दो ठो है, एक है हमारा फर्स्ट सितंबर को और दूसरा है फर्स्ट नवंबर को। हमारे पास शुरू में दस हज़ार शेयर्स था, वो हम लोग लिखेंगे तो यहाँ पे लिखेंगे टेन थाउजेंड शेयर शुरू में था। यहाँ पर हमने प्लस किया और चार हज़ार शेयर्स, और यहाँ पर मैंने माइनस किया है ढाई हज़ार शेयर्स। तो अभी अपना तरीका ये है कि सबको ना आगे की तरफ लेकर आओ, सबको आगे मतलब कि फर्स्ट पॉइंट से लास्ट पॉइंट तक। तो यहाँ पर दस हज़ार शेयर्स पूरे साल भर रहा, यहाँ पर मेरा टेन थाउजेंड शेयर्स पूरे ईयर में रहा, तो मैं टेन थाउजेंड इंटू इसका टाइम वेट रखूँगा ट्वेल्व बाई ट्वेल्व। ये चार हज़ार शेयर्स मैं यहाँ से यहाँ तक कंसिडर करूँगा और ढाई हज़ार शेयर्स निकाल लिया गया तो ढाई हज़ार शेयर्स माइनस करूँगा मैं यहाँ से यहाँ तक का टाइम वेट। तो इसका मतलब आप समझ गए कि इस अप्रोच में करना क्या है मुझे। हमेशा आपको इस मेथड में क्या करना है, आपको उस जिस पॉइंट पर इवेंट हुआ वहाँ से लेकर टुवर्ड्स एंड तक पहुँचना है, पूरा फॉरवर्ड तक जाना है मैंने लास्ट डेट तक। तो आपको यहाँ पर देखिए weighted average number of shares कैसे निकलेगा अंडर दिस मेथड. तो आप weighted average number of shares यहाँ कैसे निकाल रहे हो वो देखो। तो weighted average number of shares, number of shares equals to होगा यहाँ पर ten thousand, ten thousand multiplied by twelve by twelve, बारह महीना, प्लस आपको फोर थाउजेंड है, फोर थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाई कितना बाई कितना, तो फोर थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाई आपको वहाँ से आगे जाना है। और ये डेट क्या है आपको पता है ना, फर्स्ट सितंबर टू थाउजेंड नाइनटीन। तो फर्स्ट सितंबर से आगे बढ़ेंगे तो आपका सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जैन, फेब, मार्च, तो सेवन मंथ्स है, तो इंटू सेवन बाई ट्वेल्व करेंगे, सेवन बाई ट्वेल्व, तो ये हो गया आपका सेकेंड वाले का। और माइनस करेंगे इससे two thousand five hundred मल्टीप्लाइड बाई ये डेट था आपका वन इलेवन नाइनटीन, तो आप नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च, तो दिस इज फाइव मंथ्स, तो into five by twelve into five by twelve minus करेंगे, सॉल्व करेंगे तो पहला वाला तो दस हज़ार ही रहेगा, प्लस चार हज़ार को आप क्या करेंगे four thousand multiplied by seven divided by twelve करेंगे तो resulting figure is two triple three, two triple three point three three and minus करेंगे आप इस इधर में two thousand five hundred into five by twelve, तो माइनस करेंगे तो आ गया one zero four one, one zero four one point six six. Solve करेंगे तो दस हज़ार plus two triple three point three three और माइनस करेंगे one zero four one point six six, the resulting figure हो गया eleven thousand two ninety one point six seven. Approximate करेंगे तो eleven thousand two ninety two shares. तो आपका जो ये रिजल्ट आया था आप देख सकते हैं वही रिजल्ट यहाँ पे भी आएगा। मेथड आपका चॉइस है, आप जिसको फॉलो करना चाहें वो आपके ऊपर है। Eleven thousand two ninety two first case में भी, मतलब फर्स्ट ऑप्शन मतलब हम लोग जो वे लिए उसमें भी आया और सेकेंड ऑप्शन में भी इलेवन थाउजेंड टू नाइन्टी टू आया। तो ये आपके ऊपर है कि आप which options you will considered. तो वैसे वेटेड एवरेज निकालने का बहुत सिंपल है कि number of shares multiplied by time weight से आप मल्टीप्लाई करिए, you will get the weighted average number of shares. But अब अलग अलग केसेस करेंगे तो जैसे कि आपका इसमें केसेस जो अगला आने वाला है जहाँ पर आपका क्या हो, पार्टली पेड अप हो, तो पार्टली पेड अप में कैसे करेंगे, केस टू करेंगे। तो केस टू में आ जाइए, लिखेंगे case two partly paid up shares, लिखेंगे पार्टली पेड अप शेयर्स, या इसी केस में हम लोग इसको भी कवर कर लेंगे, शेयर्स ऑफ डिफरेंट डिनोमिनेशंस, तो लिखेंगे और शेयर्स ऑफ डिफरेंट डिनोमिनेशन। मतलब ऐसा होता है ना कि एक कंपनी का शेयर्स दस रुपये वाला भी है और पाँच रुपये वाला भी है, तो एक दस रुपया फुल्ली पेड अप है और फाइव रुपीज़ वाला भी फुल्ली पेड अप है, या दस रुपया फुल्ली पेड अप है, आठ रुपया वाला फुल्ली पेड अप वाला भी शेयर होता है। तो डिफरेंट डिनोमिनेशंस का भी शेयर्स होता है, उस केस में अपने कर रहे हैं। इस सिचुएशन में अपने weighted average number of shares कैसे निकालेंगे, एग्जाम्पल यहाँ पर लिख रहे हैं। एग्जाम्पल आप सबसे पहले एग्जाम्पल लिखोगे, एग्जाम्पल में लिख रहे हैं अपने opening balance one four nineteen, opening balance लिख रहे हैं अपने fourteen thousand shares of rupees ten each, fourteen thousand shares of rupees ten each. फिर लिखेंगे उसका paid up, fully paid up कर दीजिए, ten each fully paid up, ठीक है। और आप लिखेंगे on one eight nineteen share issued, share issued कितना इशू कर दिए, तो मान लो अपने इशू कर दिए eight thousand shares of rupees कितना, ten each, paid up rupees five पर शेयर, फाइव पर शेयर। तो आप देखिए यहाँ पर आठ हज़ार शेयर्स है, दस रुपया वाला ही है, but paid up five पर शेयर है। अब हमें बेसिकली क्या करना होगा, इक्विवेलेंट नंबर में कन्वर्ट करके हमारा काम आसान हो जाएगा। तो अभी आपसे पूछ रहा है कि calculate weighted average number of shares, यहीं पर calculate weighted average number of shares, weighted average number of shares. तो यदि हमें weighted average number of shares निकालना हो तो बहुत आसान है, अब सॉल्यूशन करेंगे इसका हम लोग। तो सबसे पहले ना ये एट थाउजेंड शेयर्स को इक्विवेलेंट में हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। इसका अपने फ्रैक्शंस जो है ना वो पॉइंट फाइव है, इंटीग्रल में कन्वर्ट करेंगे तो हो सकता है बहुत आसान है, आप आसानी से बिना कोई रूल्स याद किए आप कर सकते हैं, कोई इसमें रूल्स जानने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, आप लिखेंगे इक्विवेलेंट, सॉल्यूशन कर रहे हैं अपने, और लिखेंगे equivalent number of equity shares of rupees ten each paid up rupees five per share. तो equivalent number of equity shares of rupees ten each paid up rupees five per share equals to क्या हो जाएगा आपका, तो टोटल आपका शेयर्स है एट थाउजेंड, ठीक है, इंटू फाइव रुपीज करके मिला है, डिवाइडेड बाई टेन कर देंगे तो आपको इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स मिल जाएगा कि इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स कितना हो जाएगा। तो इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स हो जाएगा four thousand shares of rupees ten each फुल्ली पेड अप में कन्वर्ट हो गया ये, फुल्ली पेड अप। तो इसका मतलब है कि आपने क्या किया, जो आ, ये 8000 शेयर्स था उसको कन्वर्ट कर लिया और इक्विवेलेंट नंबर में कन्वर्ट किया तो वो आ गया आपका कितना, तो इक्विवेलेंट नंबर में कन्वर्ट किया तो 4000 शेयर्स हो गया। फिर तो आप समझ ही रहे कि weighted average number of shares निकालना है तो कितना आसान है। मैं आपके लिए ये टाइमलाइन ड्रॉ कर दे रहा हूँ। इस टाइमलाइन पर ये है हमारा बिगनिंग और ये है हमारा एंड, ठीक है। और बीच में एक ही घटना है, आप देख सकते हैं बीच में शेयर इशू हुआ है वन एट नाइनटीन को, तो आप यहाँ पर वन एट नाइनटीन लिख दीजिए, वन एट नाइनटीन, और ये आप लिख देंगे one four nineteen, one eight nineteen, और ये हो गया आपका थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी। यहाँ पर आपके पास शुरू में शेयर्स कितने का है तो आपको दिख ही रहा है, यहाँ पर बिगिनिंग में फोर्टीन थाउजेंड का आपका नंबर्स है, तो you will write यहाँ पर फोर्टीन थाउजेंड शेयर्स, और वन एट नाइनटीन को आपका इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स आपने कन्वर्ट कर लिया है तो प्लस फोर थाउजेंड, ठीक है। तो आप चाहें तो आप ऐसे निकाल सकते हैं, यहाँ से यहाँ तक का पीरियड को कंसीडर कर लिए, यहाँ से यहाँ तक का टाइम गैप है कितने महीने का, तो ये हो गया अप्रैल, मई, जून एंड जुलाई। तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई आपका चार महीना ये गैप होता है, तो फोर मंथ्स। और इसके बाद का गैप आप कैलकुलेट कर सकते हैं, यहाँ से यहाँ का गैप कितने महीने का है आप ये भी निकाल लो। तो ये गैप आपका है फर्स्ट अगस्त से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च तक यदि कैलकुलेट करते हैं, so this is equals to eight months, आठ महीना ये बनता है। तो आप यहीं पे निकाल सकते हैं total weighted average number of shares क्या हो जाएगा, weighted average number of shares is equals to, तो weighted average number of shares is equals to हो जाएगा आपका फोर्टीन थाउजेंड और multiplied by the time factor जो है या टाइम वेट कितना है आप देख सकते हैं, तो आपका फोर मंथ्स है यानी कि फोर बाई ट्वेल्व प्लस आप यहाँ पर आगे जाकर देखेंगे तो अठारह हज़ार शेयर्स हो गया, क्योंकि चार हज़ार शेयर्स और प्लस हो गया। इक्विवेलेंट नंबर ऑफ शेयर्स लेना है तो आपका एटीन थाउजेंड मल्टीप्लाइड बाई कितना इंटू आपका हो जाएगा एट डिवाइडेड बाई ट्वेल्व। इसको सॉल्व करेंगे, you will get the weighted average number of shares. तो fourteen thousand multiplied by four divided by twelve is equals to हो गया four six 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 point six seven, और उधर में एटीन थाउजेंड को सॉल्व करेंगे तो eighteen thousand into eight divided by twelve is equals to कितना हो गया, तो this is equals to twelve thousand. तो टोटल हो गया आपका sixteen thousand six hundred and sixty six point six seven, आप अप्रॉक्सीमेट कर सकते हैं one six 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 seven shares.
तो इस तरीके से आपका weighted average number of shares कैसे निकालना है ये हम लोग केस नंबर टू भी कर लिए। केस नंबर थ्री करेंगे अब हम लोग, जहाँ पर अपने क्या करते हैं, अब बोनस इशू करेंगे। अब बोनस इशू के कारण भी तो नंबर ऑफ शेयर्स अफेक्टेड होता है, तो केस थ्री डालिए बोनस शेयर्स, तो हेडिंग डालेंगे बोनस शेयर्स। बोनस शेयर्स के कारण how the bonus shares will affect your weighted average number of shares. तो बोनस शेयर्स होता है क्या है, the shares were issued, shares were issued at no consideration, यानी कि without consideration to the existing share holders. तो यहाँ पे लिख ले रहे बोनस शेयर्स का मतलब क्या है, shares issued to at no consideration, at no consideration to the share holders of company. तो कंपनी के शेयर होल्डर्स को बोनस शेयर्स दिया जाता है। कहानी है कि यहाँ पे शेयर्स जो अपने बोनस शेयर्स दे रहे हैं तो अल्टीमेटली इसका इम्पैक्ट क्या होगा, हमें अकाउंटिंग ट्रीटमेंट नहीं करना है, हमें बोनस इशू का जनरल एंट्रीज नहीं करना है, कोई भी जनरल एंट्रीज नहीं पूछ रहा है आपसे, सिर्फ और सिर्फ इसका इम्पैक्ट पूछेगा कि what is the impact of this bonus issue over the, uh, weighted average number of shares. अब बोनस कभी भी हो सकता है और बोनस का इम्पैक्ट क्या होता है आपको ये बता दें कि बोलते हैं कि बोनस आप कभी भी दो, हो सकता है आप जून में दो, जुलाई में दो, अगस्त, सितंबर। It is assumed that bonus had been issued at the beginning of the financial year. तो आपको ये एजम्पशन करना पड़ेगा कि बोनस इशू किया गया है एकदम beginning of the financial year and accordingly आपका उसका फैक्टर, टाइम फैक्टर में उसे कंसिडर करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे लिखेंगे इसका बोनस इशू, क्या लिखेंगे आप, bonus share issue may be made at any point of time by the company. However, for the purpose of for the purpose of computing weighted average number of shares, for the purpose of computing weighted average number of shares, it deemed to be it deemed to be issued at the beginning of financial year. देखो लॉजिक बहुत सिंपल है, बिगिनिंग में इसलिए ले लिया जाता है कि इसके अगेंस्ट में कोई पैसे थोड़ी आए। आपका जैसे बोनस इशू क्या होता है, पहले जिसके पास मान लो वन इस टू वन में बोनस दिया जा रहा है, जिसके पास पहले एक था अभी उसे दो दे दिया गया। अब कौन से इसके बदले में पैसा लेकर शेयर इशू हम लोग कर रहे हैं कि हम लोग टाइम फैक्टर कंसिडर करें कि इतना दिन तक इतना ही कैपिटल था, इसके बाद हमारा पेड अप कैपिटल जुलाई के बाद या अगस्त के बाद हमारा पेड अप कैपिटल बढ़ गया तो नंबर ऑफ शेयर्स भी बढ़ गया और आ, आपका ईपीएस जो है वो डिक्रीज कर गया। नहीं, हमें अच्छी तरीके से पता है कि पहले यदि एक शेयर के बदले में अभी दो शेयर हो गया तो आप सिंपल लॉजिक रखो ना कि पहले एक शेयर था और कंपनी का ईपीएस मान लो आया हुआ था एक शेयर पे आपका से ट्वेंटी टू रुपीज़, अभी एक के बदले में एक बोनस दे दिए तो कंपनी के पास कैश फंड थोड़ी आया इसके बदले में, तो आपका अभी एक बोनस दे दिया तो नंबर ऑफ इक्विटी क्या हो गया, टू हो गया, और थोड़ी अर्निंग मतलब अर्निंग बढ़ गया, अर्निंग तो उतना ही है, तो आपका क्या हो जाएगा 22 डिवाइडेड बाई 2 हो जाएगा, तो आपका 22 डिवाइडेड बाई 2 करेंगे तो रिजल्टिंग फिगर 11 होगा, क्योंकि पहले आप 22 बाई 1 कर रहे थे तो रिजल्टिंग फिगर 22 ही था। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, दो आपका बोनस का इम्पैक्ट क्या पड़ा कि जितना मतलब अल्टीमेटली बोनस के कारण इम्पैक्ट ये पड़ता है कि आपका नंबर ऑफ इक्विटी बढ़ जाता है, और ये इजी है, आप एक शेयर पे हिसाब समझ लेते हैं तो वैसे ही प्रोपोर्शनेटली जितना नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ेगा उसका इम्पैक्ट उसी अकॉर्डिंगली अपने ईपीएस पे डालते हैं। तो this is the way to compute the earning per share. यहाँ पर जब बोनस इश्यू होगा तो आपका इम्पैक्ट यही लेना है कि बोनस शेयर्स का इम्पैक्ट ये गिरेगा कि you have to assume that the bonus were issued at the beginning of the financial year. और मैंने जैसे शुरू में आपको रिलायंस का फाइनेंशियल स्टेटमेंट दिखाया, तो अब यदि मान लेते हैं कि पिछले साल का भी कंपैरेटिव स्टेटमेंट होता है तो लास्ट ईयर का जो आपका प्रॉफिट मतलब कि ईपीएस निकाला हुआ है उस समय नंबर ऑफ इक्विटी एक था और इस साल का जो ईपीएस निकाला गया उसका नंबर ऑफ इक्विटी दो हो गया। तो यानी मान लो लास्ट ईयर बोनस इशू नहीं हुआ था और इस साल बोनस इशू हुआ, तो इस साल का तो आपने कर दिया कि टू से डिवाइड किया, डिनोमिनेटर में आपने दो ले लिया। लास्ट ईयर का जब आप अर्निंग डिवाइडेड बाई वन कर रहे होंगे तो प्रॉब्लम क्या आएगा, क्या ये डेटा कंपेरेबल होगा? मैं नंबर्स लेके बोल रहा हूँ। लास्ट ईयर का प्रॉफिट था मान लो बीस रुपये, Number of equity last year था एक, तो ट्वेंटी था, ये था दो हज़ार अठारह उन्नीस। आप ऐसे समझो ये है टू थाउजेंड एटीन नाइनटीन और ये है टू थाउजेंड नाइनटीन ट्वेंटी। अब आप इससे इसका कंपैरिजन करोगे, ट्वेंटी रुपीज़ था अभी ट्वेंटी टू, तो आप बोलोगे अरे कंपनी तो ग्रोथ किया है, because पहले लास्ट ईयर में बीस रुपये था अभी बाईस रुपये है, तो आप बोलेंगे कंपनी तो ग्रोथ किया है, कंपनी का ग्रोथ हुआ। लेकिन अब यदि हम कंपेयर करेंगे कि मान लो ये डेटा मिटा देता हूं मैं, ये वाला मैं मिटा देता हूं, और ना अभी कंपेयर करते हैं हम लोग, तो अब कंपेयर कर रहे हैं कि पहले बीस था अभी इलेवन है, पहले बीस था अभी इलेवन है। आपको क्या लगता है कि ये डेटा कंपेरेबल होगा? हम यदि इस दोनों का कंपैरिजन करेंगे तो आपका क्या ये कंपेरेबल रिजल्ट होगा? आंसर होगा नहीं, ये तो कंपैरिजन नहीं हो सकता। आप बोलेंगे अरे कंपनी तो डूब गई, पहले बीस था अभी इलेवन आ रहा है, तो इसका मतलब है आप सीधा बोलोगे company is not doing well, आप कंपनी के बारे में एक ओपिनियन फ्रेम कर लोगे कंपनी खराब कर रही है। That's why जब आपके मन में ऐसा बात आने लग जाए ना तो आप समझ ही रहे हो कि कहीं ना कहीं कुछ गलती हो रहा है। बोला क्या गलती? तो ये हो रहा है कि हमारा पिछले बार जैसा ही शेयर रहता, बोनस इशू नहीं करते तो इस बार ट्वेंटी टू आता, लेकिन हमारा ट्वेंटी टू आता बट हमारा ऐसा हुआ नहीं, मैंने बोनस इशू कर दिया इसलिए इलेवन आया। तो बोलते हैं in order to make the data comparable, तो आप लास्ट ईयर का भी जो ईपीएस है उसको जाकर रिवाइज कर देंगे। तो you will revise the पिछले साल का अर्निंग था, ये एज्यूम कर लेंगे कि पिछले साल भी यदि बोनस इशू हो गया होता तो कंपेयर ये, ये ऐसा इसलिए कर रहे ताकि कंपैरिजन हो सके। तो पिछले साल भी यदि बोनस इशू हो गया होता तो this is twenty divided by two, last year income दस था, अभी पिछले साल यदि दस था तो अभी दस का कितना हो गया ग्यारह। ऐसे कंपैरिजन हो पा रहा है, ओके ग्रोथ है, पहले बीस था अभी बाईस, वो दस परसेंट का ग्रोथ दिख रहा है यहाँ पर, यहाँ पे भी दस परसेंट का ग्रोथ दिख रहा है। इसका मतलब आप कंपैरिजन करने के लिए, डेटा को कंपैरेटिव बनाने के लिए अपने क्या करते हैं कि आ, जो प्रीवियस ईयर का जो आपका ईपीएस निकाला हुआ उसको भी आप क्या करते हो, रिवाइज करते हो। तो ये बात अब हम नोट्स में कवर करेंगे। तो चलिए नोट्स लिखेंगे, जो चल रहा था उसी में अभी और ऐड करेंगे। तो यहाँ क्या लिखे थे अपने, bonus shares issue may be made at any point of time by the company, however for the purpose of computing weighted average number of shares it deemed to be issued at the beginning of the financial year. तो ऐसा एज्यूम कर लीजिए कि फाइनेंशियल ईयर में होता है, चाहे कभी भी हो, अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त सितंबर, ईयर के किसी भी पॉइंट में हो, आप हमेशा बिगिनिंग में ले आओगे। और साथ में आपको क्या करना है, प्रीवियस ईयर का भी आपको क्या करना है, बेसिक ईपीएस को रिवाइज करना है। In order to make the data comparable, आप लिखेंगे in order to, in order to make EPS comparable, with last year, in order to make EPS comparable with last year, basic EPS, basic and diluted, diluted EPS of preceding year, previous year, previous year should be revised considering, considering that, that bonus shares issued, bonus shares issued at the beginning of, at the beginning of preceding previous financial year, previous financial year. मतलब बोला कि आप डेटा को कंपैरिजन, कंपेरेबल बनाने के लिए आप ऐसा एज्यूम कर लो कि लास्ट ईयर के बिगिनिंग में ही इशू कर दिया गया हो, 19-20 में नहीं, 18-19 में इशू किया गया हो और 18-19 के एकदम बिगिनिंग में कर दिया गया हो, तो इसे आपका बोनस एलिमेंट का इफेक्ट जो है वो, आ, दूसरा वाला हमने क्यों किया है, ताकि कंपेरेबल करने के लिए। अदरवाइज आप बोलेंगे सर बोनस तो इस साल इशू हुआ तो हम पिछले साल क्यों एज्यूम करने जाएँ, बेटा इसलिए कर रहे हैं ताकि कंपेरेबल हो सके। अदरवाइज आप जो देखकर, जो भी इंटरेस्टेड पर्सन है, जो वो फिनेंशियल रिपोर्ट देखकर कंपनी के बारे में एक रॉन्ग आइडिया फ्रेम कर लेंगे, तो दैट्स वाई कंपैरिजन हो सके इसके लिए क्या आपको, आ, क्या करना पड़ेगा, कंपेयर हो सके इसके लिए आपको अल्टीमेटली पिछले साल का भी इफेक्ट डाल देना पड़ेगा बोनस इशू का। अब हम लोग एग्जाम्पल से इसको कवर करते हैं। एग्जाम्पल है यहाँ पर, यहाँ पर ईयर लिख रहा हूँ 2018-19, कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है वो लिख रहा हूँ। Earning per share, basic EPS, आप अभी बेसिक ही जानते हो, आप डाइल्यूटेड ईपीएस अभी नहीं जानते हो, हम भले टर्म यूज़ किए बट अभी आप नहीं जानते हो, मैंने अभी तक इंट्रोड्यूस नहीं किया, तो आप लिखेंगे बेसिक ईपीएस। तो बेसिक ईपीएस दिया हुआ है पिछले साल का rupees four, basic EPS rupees four per share. Number of equity shares दिया हुआ, number of equity share outstanding तो पिछले साल आपका नंबर ऑफ शेयर्स है फाइव लैक्स, पाँच लाख इक्विटी शेयर्स है, ठीक है। और 2019-20 profit available for equity shareholders, equity shareholders say rupees 30 lakhs. Profit available for equity shareholders is equals to 30 lakhs. Company declared on, on 1st September, on 1st September 2019, company, company issued bonus share, bonus shares in the ratio of 2 shares for every, for every 5 shares held. 2 shares for every 5 shares held. Calculate basic EPS for 2019-20 and revised EPS for 18-19. आपको बेसिक ईपीएस निकालना है फॉर 19-20 और आपको निकालना है रिवाइज ईपीएस फॉर 18-19। तो अब आपको यहाँ पर करना क्या है, आप अच्छी तरीके से समझ गए। कैलकुलेट हमें करना है EPS for 19-20 and revise EPS for 18-19। तो सबसे पहले ना आप आ, क्या करेंगे, पहले आप बोनस निकाल लीजिए कि सॉल्यूशन हम लोग कर रहे हैं यहाँ पर सॉल्यूशन। तो यहाँ पर नंबर ऑफ बोनस शेयर्स कितना ऑफर हो रहा है वो निकालेंगे। तो नंबर ऑफ बोनस शेयर्स Number of bonus shares is equal to कितना आप बोनस शेयर्स ऑफर कर रहे हैं वो लिखेंगे। तो नंबर ऑफ बोनस शेयर्स हो गया आपका, देख सकते हो नंबर ऑफ बोनस शेयर्स है आ, यहाँ पर टू इस टू फाइव है, यानी कि दो शेयर्स मिलेगा पाँच के बदले में। तो टोटल पहले नंबर ऑफ इक्विटी कितना आप देख सकते हैं ना, number of equity shares outstanding पाँच लाख शेयर्स है, ठीक है ना, पाँच लाख शेयर्स है। तो आप यहाँ पे लिखेंगे number of bonus shares is equal to five lakhs multiplied by two divided by five, तो जो रेशियो उसके हिसाब से नंबर ऑफ बोनस शेयर्स आ गया दो लाख। क्या आ गया? दो लाख, टू लाख शेयर्स। सो दो लाख शेयर्स आ गया आपका नंबर ऑफ बोनस शेयर्स। तो ये बोनस शेयर्स जब आ गया दो लाख, अब अल्टीमेटली इसके नीचे आप लिखेंगे क्या, तो नंबर ऑफ बोनस शेयर्स के नीचे आप लिखेंगे total equity, total number of equity outstanding in 1819, in 1920 is equals to कितना, तो बोलते हैं इज इक्वल्स टू 1920 का इक्विटी हो गया आपका, देख सकते हैं। तो 1920 में नंबर ऑफ इक्विटी आपका पाँच लाख था और दो लाख आपने बोनस इशू कर दिया, तो टोटल आपका कितना हो गया सेवन लैक्स, तो सात लाख हो गया। Rupee number of shares become seven lakhs, तो सात लाख हो गए। तो ये आपका सेवन लैक्स आ गया total number of equity outstanding in उन्नीस बीस। अभी आप क्या करेंगे, अब बेसिक ईपीएस निकालेंगे, तो basic earning EPS, basic EPS for 1920, 2019-20, 2019-20 का आप बेसिक ईपीएस निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, profit available for equity share holders आपका क्या है, उस profit for equity share holders divided by आप क्या करोगे, divided by number divided by weighted average number of equity, तो weighted average number of equity shares. अब आप सात लाख शुरू से लेकर, क्योंकि आप कभी भी बोनस इश्यू करो माना तो जाएगा बिगिनिंग ऑफ फाइनेंशियल ईयर, तो आपका सात लाख बिगिनिंग से लेकर एंड तक तो क्या हो जाएगा, आप यहाँ पे लिखोगे twelve by twelve weighted average number of shares आएगा। तो प्रॉफिट आपको पता है कि थर्टी लैक्स का कमाई हुआ है इस साल, तो आप प्रॉफिट थर्टी लैक्स लिख दो, थर्टी लैक्स डिवाइडेड बाई आप क्या करोगे, weighted average number of shares divided by आप लिखोगे weighted average number of shares, तो weighted average number of shares क्या आएगा, सात लाख मल्टीप्लाइड बाई ट्वेल्व बाई ट्वेल्व, तो सात लाख ही रहने वाला है। फिर भी मैंने करके दिखा दिया कि हाँ भाई आप कंफ्यूजन ना रहे। So thirty lakhs divided by divided by seven lakhs is equal to आपका आ गया four, four point two eight five seven, तो four point two eight, four point two eight फाइव है तो सिक्स कर दीजिए, तो 4.286। ऐसे देखकर लग रहा है ना बहुत अच्छा रिजल्ट, बहुत अच्छा नहीं हुआ ग्रोथ। कैसे, पिछले साल तो चार रुपया था ही और अभी 4.286 हो गया, तो कोई बहुत बड़ा तो नहीं लग रहा है कि ग्रोथ हुआ, सिर्फ 28 पैसे का ग्रोथ दिख रहा है। तो इसका मतलब हम लोग यदि रेट निकालेंगे तो आपका आ, क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाइड बाई हंड्रेड मैंने किया तो सात परसेंट का ग्रोथ दिखाई दे रहा है। कंपैरिजन सही नहीं बैठ रहा, क्यों? पिछले साल वाला डेटा आपका जो ये चार रुपये है ये इसके अंदर में बोनस एलिमेंट नहीं है, और ये जो आपका यहाँ पर दिख रहा है इसके अंदर में बोनस एलिमेंट का इफेक्ट डल गया है, तो बोनस का इफेक्ट ले लिया है, तो अब दोनों कंपैरिजन नहीं हो सकता। That's why अब आपको क्या करना पड़ेगा कि प्रीवियस ईयर का फाइनेंशियल ईयर अठारह उन्नीस के लिए आपको बेसिक ईपीएस को रिवाइज करना पड़ेगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे लिखेंगे for year, for the year 2018-19 profit कितना है, क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है क्या नहीं दिया हुआ, लेकिन अपने निकाल सकते हैं। एक शेयर पे पाँच रुपये कमाते हैं, टोटल नंबर ऑफ शेयर्स पाँच लाख है, तो ये फोर इंटू फाइव करेंगे तो ट्वेंटी लैक्स हमारा लास्ट ईयर का अर्निंग आ जाएगा। तो आप लिखेंगे profit for the year eighteen nineteen, क्या लिखेंगे, profit for the year eighteen nineteen. तो यहाँ पर लिख रहे हैं profit, profit for the year eighteen nineteen equals to, uh, five lakh shares multiplied by rupees four is equals to rupees twenty lakhs. तो पिछले साल प्रॉफिट बीस लाख आया था, तो ये हमारा लास्ट ईयर में प्रॉफिट था ट्वेंटी लैक्स। अभी हम लोग जब लास्ट ईयर का प्रॉफिट हमारा बीस लाख आ गया, तो अभी अपने क्या करेंगे, अब हम लोग निकालेंगे प्रॉफिट फॉर the year eighteen nineteen हो गया ट्वेंटी लैक्स। अब इसके नीचे लिखेंगे हम लोग revised number of equity shares for the year eighteen nineteen, इसके नीचे ब्रैकेट में डाल देंगे after giving effect of bonus share, after giving effect of bonus share, bonus shares का इफेक्ट डालने के बाद is equals to कितना है, तो आपका पाँच लाख शेयर्स प्लस दो लाख, पाँच लाख प्लस दो लाख इज इक्वल्स टू आपका सात लाख शेयर्स पिछले साल भी एज्यूम कर लिया जाएगा कि बोनस का इफेक्ट देने के बाद सात लाख हो गया। Therefore revised EPS, revised basic EPS आपका क्या आएगा लास्ट ईयर में, तो रिवाइज्ड बेसिक ईपीएस हो जाएगा जो लास्ट ईयर में आपका प्रॉफिट था, तो that is rupees twenty lakhs divided by number of shares जो पिछले साल था वो सेवन लैक्स, तो सेवन लैक्स से आप डिवाइड करेंगे weighted average number of shares, तो आप बीस लाख डिवाइडेड बाई बीस लाख डिवाइडेड बाई आप करेंगे सेवन लैक्स, तो रिजल्टिंग फिगर है two point eight five, resulting figure is two point eight five seven, eight five seven. अब आप कंपेयर कर पाएंगे, आप देखो ठीक ढंग से कि ये टू पॉइंट एट फाइव सेवन है और पिछले बार आपका था, आ, अभी जो है आपका फोर पॉइंट टू एट सिक्स है। तो आप देख सकते हो यदि कंपेयर करें अपने दोनों को तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस है। अब बोल पाएंगे काफ़ी बड़ा चेंज है, कंपनी इज़, uh, परफॉर्मिंग, uh, मतलब superb performance by the company है, क्योंकि आप देख सकते हैं ग्रोथ अब कंपैरिजन होगा। दैट्स वाई लास्ट ईयर का भी डेटा को रिवाइज करना पड़ता है in order to, uh, improve the comparability, दोनों डेटा को कंपेयर कर सकें इसके लिए ऐसा करना पड़ता है। आप देख सकते हैं अभी फोर पॉइंट टू एट सिक्स माइनस आपका टू पॉइंट एट फाइव सेवन, तो टू पॉइंट एट फाइव सेवन, तो डिफरेंस है वन पॉइंट फोर टू नाइन का ग्रोथ है, और, अ, ये एब्सोल्यूट टर्म्स में, और, अ, एब्सोल्यूट नहीं, दोनों का ईपीएस का बीच का डिफरेंस है, और डिवाइडेड बाय बेस से करेंगे two point eight five seven multiplied by hundred, the resulting figure is पचास परसेंट का ग्रोथ है भाई, फिफ्टी परसेंट का ग्रोथ है, जो कि अपने जब चार रुपये से पिछले साल का बेसिक ईपीएस से कंपेयर कर रहे थे तो ये चीज़ नहीं दिख रहा था। दैट्स वाई ऐसा करना जरूरी है कि आप क्या करेंगे, पिछले साल के ईपीएस को भी रिवाइज करेंगे, तब जाकर डेटा कंपेरेबल होता है। समझ में आया ये? तो ये आप समझ रहे हैं केवल और केवल ये एएस आपका डिस्क्लोजर के ऊपर बात कर रहा है, और भी हम लोग आगे बातें करेंगे, और भी फैक्टर है तो आगे वो फैक्टर को लेंगे, बट उससे पहले एक लेते हैं छोटा सा ब्रेक।
ਉਹ ਸ਼ਹਿਰੋਂ ਬੋਤਲਾਂ ਲਿਆਇਆ, ਗੱਲ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਬੜੀ, ਉਹ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਰਹੂਗੀ ਯਾਦ ਅੱਜ ਦੀ ਘੜੀ। ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਕੋਈ ਸਵਾਲ, ਉਹ ਦੱਸ ਦੇ ਕੁਆਰੀ ਆਇਆ ਕਿਸੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਉਹ ਬਲੱਡ ਗੋਰੀਏ, ਤੂੰ ਬੈਕਬੋਨ ਜੱਟ ਦੀ।
Yeah, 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 baby.
ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਐ ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ, ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ, ਅੱਜ ਫਿਰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਐ ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ, ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ। ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਚੱਲਦੀ ਤੇਰੀ ਹਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਰੇ ਨੀ, ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਚੱਲਦੀ ਹਾਂ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਰੇ ਨੀ, ਬੱਲੇ ਬੱਲੇ ਚੱਲਦੀ। ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੋਤਲਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਪੀ ਲਈ। ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੋਤਲਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਪੀਵੇ।
ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਿੱਧੇ ਵਿੱਚ ਨੱਚ ਪਤਲੋ ਨੀ ਤੇਰਾ ਲੱਕ ਨਾ ਮਰੋੜਾ ਖਾ ਜਾਵੇ।
ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੋਤਲਾਂ, ਤਿੰਨਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਸਿਪ ਪੀਵੇ।
ਭਾਬੀ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ, ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ, ਭਾਬੀ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ।
ਸੁਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਨਾਰ ਦੀ, ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਿੱਧੇ ਮਾਰਦੀ। ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੋਤਲਾਂ, ਤਿੰਨਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਸਿਪ ਪੀਵੇ। ਸੁਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਨਾਰ ਦੀ, ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਿੱਧੇ ਮਾਰਦੀ। ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੋਤਲਾਂ, ਤਿੰਨਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਸਿਪ ਪੀਵੇ।
ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਿੱਧੇ ਵਿੱਚ ਨੱਚ ਪਤਲੋ ਨੀ ਤੇਰਾ
ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਸਿਪ ਪੀਵੇ।
ਭਾਬੀ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ, ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ, ਮੇਰਾ ਵਿਆਹ ਵਾਲੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਸੋਚ ਸੋਚ ਵੇਖ ਪੀਲਾ ਰੰਗ ਹੋ ਗਿਆ। ਭਾਬੀ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਠਾਹ ਵੱਜਦਾ ਨੀ ਮੁੰਡਾ ਗੋਪੀ ਦੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਹਥਿਆਰ ਵਰਗਾ। ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਸੀਨੇ ਵਿੱਚ ਠਾਹ ਵੱਜਦਾ ਵੇ ਮੁੰਡਾ ਗੋਪੀ ਦੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਹਥਿਆਰ ਵਰਗਾ।
ਦਾਰੂ ਖਾਵੇ ਮਾਵਾ ਉੱਤੋਂ ਫੜੇ ਮੁਸਕਰਾਵਾ ਪੀਵੇ, ਦਾਰੂ ਖਾਵੇ ਮਾਵਾ ਉੱਤੋਂ ਫੜੇ ਮੁਸਕਰਾਵਾ। ਸੀਰੀ ਸੱਪ ਦੀ ਕਬੀਲਦਾਰੀ ਹੁੰਦੀ ਏ ਵੇ ਕਾਨੂੰ ਉੱਤੇ ਪੈਰ ਧਰਦਾ। ਤੈਨੂੰ ਦੂਜੇ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਆਪ ਖਾਈਏ ਤੰਗ ਕਰਦਾ। ਦੂਜੇ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਆਪ ਖਾਈਏ ਤੰਗ ਕਰਦਾ। ਦੂਜੇ ਦੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਆਪ ਖਾਈਏ ਤੰਗ ਕਰਦਾ।
ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਗਿੱਧੇ ਵਿੱਚ ਨੱਚ ਪਤਲੋ ਨੀ ਤੇਰਾ ਲੱਕ ਨਾ ਮਰੋੜਾ ਖਾ ਜਾਵੇ।
ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੋਤਲਾਂ, ਤਿੰਨਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਸਿਪ ਪੀਵੇ।
ਭਾਬੀ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ, ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ, ਮੇਰਾ ਸੁਣ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਐਵੇਂ ਹੱਸੀ ਨਾ ਤੂੰ ਚੱਲ।
ਸੁਰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਨਾਰ ਦੀ, ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਿੱਧੇ ਮਾਰਦੀ। ਤੇਰੇ ਨੈਣ ਨੇ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਦੋ ਬੋਤਲਾਂ, ਤਿੰਨਾਂ ਬੋਤਲਾਂ ਚ ਸਿਪ ਸਿਪ ਪੀਵੇ।
ਅੱਜ ਘੁੰਮੇ ਬੱਲੀਏ ਹਰ ਚੌਕ ਹਥਿਆਰ ਬੰਦ ਚੱਲੀਏ ਲੈਟ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਬੁਲਟ ਦੀ ਲਿਸ਼ਕਦੀ ਹੋ ਉਹ ਰਾਤ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਰਿਸਕ ਦੀ ਆਂਗ ਛਿੜੀਆ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਰਾਤ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਰਿਸਕ ਦੀ ਆਂਗ ਛਿੜੀਆ ਤੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ
ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਤੇਰੇ ਆ ਪਰਾਡਾ ਸੱਜਣਾ ਅਸੀਂ ਟਾਈਮ ਚੱਕਦੇ ਆ ਟਾਟਾ ਸੱਜਣਾ। ਕਾਲੀ ਰੇਂਜ ਵਿੱਚੋਂ ਰਹਿਣਾ ਬੈਲੀ ਕਰਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੇਰਾ ਦਿਸਦਾ ਨੀ ਸਾਡਾ ਸੱਜਣਾ।
ਜੇ ਤੇਰੀ ਉਂਗਲੀ ਤੇ ਗੁੱਤ ਨੱਚਦੀ ਸਾਡੇ ਪੇਚਾਂ ਉੱਤੇ ਬਾਜ ਗੋਰੀਏ। ਨੀ ਜਦੋਂ ਬਾਠਾਂ ਵਾਲਾ ਬਾਠ ਆਖਦੀ ਸਾਡਾ ਛੁੱਟ ਜੇ ਰਿਆਜ਼ ਗੋਰੀਏ। ਨੀ ਸੂਈ ਆਸ਼ਕੀ ਦੀ ਲਾਲ ਟੱਕ ਤੇ ਫਿਰੇ ਤੇਰੇ ਪਿੱਛੇ ਜਾੜੀ ਗੱਭਰੂ।
ਕੰਮ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਬੱਲੀਏ ਨਹੀਂ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨਜਾਇਜ਼ ਗੱਲਾਂ ਵੱਡੀਆਂ। ਹਾਈ ਐਂਡ ਗੱਡੀਆਂ ਡੇਢ ਸੌ ਤੇ ਛੱਡੀਆਂ ਜੱਟ ਦੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਗੱਡੀਆਂ। ਹਾਈ ਐਂਡ ਗੱਡੀਆਂ ਡੇਢ ਸੌ ਤੇ ਛੱਡੀਆਂ ਜੱਟ ਦੇ ਵੀ ਨਜ਼ਰਾਂ ਤੇਰੇ ਉੱਤੇ ਗੱਡੀਆਂ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਜਵਾਨੀ ਤੇਰਾ ਗੋਰਾ ਗੋਰਾ ਰੰਗ ਨੀ ਗੋਰਾ ਗੋਰਾ ਰੰਗ ਕਰੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਤੰਗ ਨੀ। ਗੋਰੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਨੀ ਗੋਰੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਗੋਰੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ ਲਾਲ ਚੂੜਾ ਛਣਕੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੀ ਜਾਨ ਤੇ ਬਣੇ। ਜਦੋਂ ਨਿਕਲੇ ਪਟੋਲਾ ਬਣ ਕੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੀ ਜਾਨ ਤੇ ਬਣੇ।
Now whatever you wear, babe, you can make the whole room stare. But you know that my favorite is when you're rocking that desi way.
ਪੈਗ ਪੈਗ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੋਤਲ ਮੈਂ ਚਾੜੀ ਕੁੜੀ ਸਾਨੂੰ ਛੱਡਣਾ ਨੀ ਅਸੀਂ ਛੱਡੀਆਂ ਨੀ।
ਹਾਏ ਨਖਰਾ ਤੇਰਾ ਨੀ ਹਾਈ ਰੇਟ ਤੇਰੇ ਗੱਭਰੂ ਨੂੰ ਮਾਰੇ ਇਸ਼ਾਰੇ ਤੇਰੇ ਕੰਗਣੇ ਦੇ ਇੱਕ ਦਿਲ ਮੰਗਣੇ ਦੇ ਮੇਰਾ ਵੀ ਦਿਲ ਚੋਰੀ ਕੀਤਾ ਫੈਨ ਤੇਰਾ ਬਣ ਕੇ।
ਅੱਖ ਸੁਰਮੇ ਨਾਲ ਲੱਤੀ ਹੋਈ ਨਾਰ ਦੀ ਖਿੱਚ ਖਿੱਚ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਿੱਧੇ ਮਾਰਦੀ।
ਆਪ ਭਾਵੇਂ ਜੱਟੀ ਚਿੱਟੇ ਗੋਰੇ ਰੰਗ ਦੀ ਸਾਂਵਲੇ ਜਿਹੇ ਜੱਟ ਲਈ ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗਦੀ।
ਮੇਰੀ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਦਾਰੂ ਅੱਜ ਲੱਗੀ ਸੋਹਣਿਆ ਥੋੜੀ ਬਹੁਤੀ ਦਾਰੂ ਅੱਜ ਲੱਗੀ ਸੋਹਣਿਆ ਤਾਈਓ ਗੋਰਾ ਮੁੱਖ ਹੋਇਆ ਅੰਗਿਆਰ ਵਰਗਾ। ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਸੂਲੀ ਉੱਤੇ ਟੰਗੀ ਰੱਖਦਾ ਵੇ ਮੇਰਾ ਨਖਰਾ ਜੋ ਤਿੱਖੀ ਤਲਵਾਰ ਵਰਗਾ।
ओके, सो ब्रेक के बाद आगे कंटिन्यू करते हैं और अब हम लोग राइट्स इशू की बात करेंगे। और राइट्स इशू में बेसिकली क्या होता है, मैं आपसे पूछूं क्या राइट्स इशू का मतलब आप जानते हो कि उसके अंदर में बोनस एलिमेंट भी होता है? तो आप अभी राइट्स इशू जानते हैं कैसे? राइट्स इशू का मतलब होता है when the shares issue, when the shares offer to the existing shareholders at a concessional price. अब कंसेशनल प्राइस बोलते ही तो आपके दिमाग में आ गया ना कि वो मार्केट में जो इसका दाम चल रहा है उससे लोअर दाम पे दे रहे हैं। तो क्या आपने बोल सकते हैं कि मार्केट में जो दाम चल रहा है उससे भी लोअर रेट में दे रहे हैं, तो बीच में डिफरेंस तो अपना क्या है, बोनस एलिमेंट है। और जब आप राइट इशू अनाउंस करती है कंपनी तो शेयर का दाम नीचे के तरफ आता है। जिसे आप देखे होंगे अभी हाल फिलहाल में यस बैंक, मैं आपको यदि डेटा दिखाऊं यस बैंक का तो आप देख सकते हैं यस बैंक, यदि यहाँ पर अपने सर्च करते हैं यस बैंक का आपका देखिए राइट्स इशू या पब्लिक इशू लेकर आया था, जैसे ही लोअर दाम पर कंपनी ने लाया डेटा, आप देखिए ये मैं वन मंथ का डेटा आपसे शेयर करता हूँ, देखिए नीचे के तरफ आ गया, सत्ताईस रुपये के आसपास ये शेयर ट्रेड कर रहा था, ट्वेंटी सेवन, ठीक है ना। और ट्वेंटी सेवन से शेयर करते हुए अभी वो शेयर पंद्रह रुपये के नीचे चल रहा है, दस रुपये आठ रुपये होगा या दस ग्यारह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। राइट साइड में आपको स्क्रीन पे आपको दिख जाएगा, राइट साइड में स्क्रीन के मैं बड़ा ही कर दूं तो अच्छा रहेगा, आपको समझ में आएगा पूरा। तो स्क्रीन के राइट साइड में आपको दिख रहा है ना कि आ, जो twenty seven, twenty three, nineteen and fifteen है, ये शेयर का प्राइस है। और मैंने वन मंथ का दिखाया, आपको थ्री मंथ्स दिखाता हूँ। ये थ्री मंथ्स में आप देख सकते हैं कि थर्टी वन रुपीज़ के आसपास चल रहा था थ्री मंथ्स में। और बड़ा आश्चर्य होगा आपका शेयर का मैं डेटा पहले ही बोल दूं कि आपको आश्चर्य होगा क्या कि जब इसका मैं डेटा शेयर करूंगा ना कि एक साल में क्या था, तो एक साल में ये दो सौ रुपये के आसपास चल रहा होगा, दो सौ ढाई सौ। और यदि आप दो साल का फिगर देखेंगे या पाँच सौ, तो इसका दाम चार सौ साढ़े चार सौ हाईएस्ट पे था, पाँच सौ रुपये भी टच किया हो। देख लीजिए एक बार वन ईयर का देखते हैं, वन ईयर का नाइन्टी थ्री आया, टू इयर्स का देखिए बहुत लंबा समय हो गया लग रहा, चार सौ दो रुपया, फोर जीरो टू इसका दाम चल रहा था। मैं स्क्रीन बड़ा कर दूँ आपको दिखाई देगा, फोर जीरो टू इसका प्राइस चल रहा था। अभी वो दस रुपया पे आ गया। ये है स्टॉक मार्केट, मतलब बहुत नीचे भी गिरा सकता है। कोई बोले लॉन्ग टाइम हमारा व्यू है, ये कोई काम नहीं आता है लॉन्ग टर्म व्यू। तो चार सौ दो रुपये ये हाईएस्ट गया और आज दस रुपये में ये लुढ़क के दस रुपये पे आ गया। तो आप देख सकते हैं कि इसका वैल्यू येस बैंक में घोटाला हुआ, उसके ही जो प्रोमोटर लोग हैं वो खुद ही किए हैं। तो दो पंजाबी भाई लोग हैं जो कपूर, उन लोगों ने Rana Kapoor and all that, वो लोग ये बिजनेस स्टार्ट किए थे और उन लोगों ने ही कंपनी को डुबाया, लाइक रामालिंगा राजू सत्यम स्कैम की तरह। एनीवे, हमारा टॉपिक तो इससे रिलेटेड है, कनेक्टेड है, मैं इसलिए मैं आपको थोड़ा सा प्रैक्टिकल व्यू भी बता रहा हूँ कि अल्टीमेटली ये कैसे इफेक्ट करता है। हम लोग आगे बात करें तो क्या राइट्स इशू, हमारा राइट्स इशू में बोनस एलिमेंट होता है? तो आंसर है हाँ, राइट्स इशू में बोनस एलिमेंट होता है। राइट्स इशू होता क्या है? तो राइट्स इशू का मतलब होता है कि shares were offered to the existing share holders at concessional price, और उनको ही ये राइट्स होता है, या तो राइट्स को वो सब्सक्राइब कर लें या तो राइट्स को रिनाउंस कर सकते हैं। आप जानते हैं इन्वेस्टमेंट चैप्टर में आपने ऑलरेडी पढ़ा है। अब मैं आपसे पूछूं कि राइट्स आने के बाद अल्टीमेटली शेयर प्राइस में क्या इम्पैक्ट होता है, तो बोलते हैं ना राइट्स इशू जब होगा तो ultimately after becoming ex right share का दाम नीचे की तरफ सेटल होगा, ठीक है। उसको अपने यदि कैलकुलेट करें तो उसको बोलते हैं थ्योरेटिकल एक्स राइट्स प्राइस। उसको क्या बोलते हैं? Theoretical ex rights price. मतलब सीधी सी बात है, राइट्स अनाउंस होने से पहले जो दाम चल रहा होता है, राइट्स इशू आने के बाद दाम नीचे की तरफ जाता है। अब एक बच्चा पूछा सर ऐसा क्यों होता है? मैं आपको आ, ये भी बता दूं कि नीचे की तरफ जाता है तो ऐसा क्यों होता है, बच्चा यदि पूछता है तो मैं आपको ये ग्राफ दिखा रहा हूँ, आप ये टाइमलाइन देखिए आपको समझ में आएगा। ये मैं यदि ग्राफ ड्रॉ करता हूँ तो ये आपको समझ में आएगा। ये है आपका ultimately X axis and Y axis आपको यहाँ पे दिख रहा है और मैं शेयर का प्राइस दिखा रहा हूँ। यदि मान लो शेयर का दाम ऐसे ऐसे चल रहा है, डेली बेसिस में ऐसे ही ग्राफ बनता है, ठीक है। तो ये हमारा यदि दाम चल रहा है ना, जैसे ही कंपनी का राइट्स इशू आएगा ना, दाम नीचे की तरफ आ जाएगा। मतलब ये समझो यहाँ राइट्स अनाउंस हुआ, ठीक है, तो अनाउंसमेंट के बाद थोड़ा सा क्या होता है, कुछ लोग और बाई करते हैं राइट्स को पाने के लिए, और इसके बाद एक, एक टाइमलाइन और आता है, आप जानते हैं अच्छी तरीके से, और इस टाइमलाइन पर अपने उसको इस फेज को बोलते हैं कम राइट बेसिस में, और उसके बाद आपका दाम जो है ना वो गिरने लग जाता है। मतलब एक्स राइट्स होने पे ऐसा होता है, नीचे आता है। क्या होता है एक्स राइट्स होने पे, मतलब कि शेयर के अंदर का फ़ायदा उठा लिए, और जब फ़ायदा उठा लिए तो उस केस में क्या होता है, लोग मार्केट में उसे बेचेंगे, सप्लायर बढ़ जाते हैं, और when the supply will increase ultimately वहाँ पर क्या होता है कि शेयर का दाम, सप्लाई बढ़ जाएगा तो डिमांड कम हो गया, क्योंकि अब जो बेनिफिट लेना था लोग ले चुके हैं, तो मार्केट में वो शेयर्स बेचने लग जाएंगे। तो बेचने के कारण क्या होगा कि शेयर का दाम नीचे की तरफ आएगा। तो अपने यदि मान लेते हैं कि बाज़ार में आ, ये बेनिफिट कैसा दिखा रहे हैं, बाज़ार में दाम चल रहा है से ट्वेंटी वन रुपीज़, फेयर वैल्यू इज 21 मान लो, लेकिन कंपनी ने ऑफर किया कि चलो मैं आपको पंद्रह रुपए में ही शेयर्स दे दूंगा। इसका मतलब जब लोगों को ये अनाउंसमेंट यहाँ पर आया, जिस दिन अनाउंसमेंट आया उस दिन बाजार में इक्कीस रुपये दाम चल रहा था। लोगों को पंद्रह रुपये में जो शेयर होल्डर है, लोगों को मतलब शेयर होल्डर्स को, उस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को वो शेयर पंद्रह रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पर मान लो फ़ायदा कितने का हुआ, छः रुपये का पर शेयर प्रॉफिट है, पर शेयर सिक्स रुपीज़ का प्रॉफिट है। आपको दिख रहा है ना, पर शेयर सिक्स रुपीज़ का प्रॉफिट है। तो ये जो छः रुपये का प्रॉफिट है इसके लिए आपको इतना दिन इंतज़ार करना पड़ेगा। उसके बाद ना दाम गिर जाता है, मान लो दाम आ गया बीस रुपये, ये दाम आ गया बीस रुपये, तो इसको बोलते हैं ना थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस, ठीक है ना। इसको क्या बोलते हैं, थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस, मतलब जो नीचे गिरने के बाद जाम, जो मान लो नेक्स्ट डे जो सेटल हुआ उस प्राइस को अपने बोलते हैं थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस, जिसे हमें पहले ही कैलकुलेट करना है। तो यानी कि आपको मैं सिर्फ समझा रहा था कि राइट्स इशू में बोनस एलिमेंट होता है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर बोनस एलिमेंट दिया जा रहा है कितना, तो ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन, दोनों के बीच का डिफरेंस कंपनी, क्योंकि राइट्स इशू के बाद शेयर का दाम एक बार बढ़ेगा फिर गिर भी जाएगा, तो गिर के मान लो बीस रुपये पे सेटल हुआ, बट कंपनी ने पंद्रह रुपये में दिया। मुझे रिलायंस का शेयर मिला था और रिलायंस का एक शेयर मुझे मिला था राइट्स इशू में बारह सौ पचास रुपये में, या हाँ ऐसे ही कुछ था, बारह सौ पचपन या बारह सौ पचास में मुझे मिला, और मार्केट में अभी उसका दाम इक्कीस सौ रुपये चल रहा था। आप समझ रहे हैं ना कि मेरे को तो फ़ायदा ही है ना, आज दाम गिरा, वो गिरा नहीं क्योंकि रिलायंस बहुत सारा स्टोरी बीच में इनकॉर्पोरेट कर दिया, as a result of which उसका दाम बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया। जबकि अब लोग रिलायंस को और बेचना नहीं चाहते। मेरे पास तो राइट्स इशू आ गया फिर भी मैं नहीं बेच रहा हूँ, क्योंकि मुझे अच्छी तरीके से पता है कि यदि मैं बेच दूंगा तो उस केस में यदि मैं शेयर बेच दूंगा तो अल्टीमेटली मुझे उसका ग्रोथ स्टोरी का हिस्सा नहीं, मैं नहीं बन पाऊंगा। That's why I don't want to sell it. So मैं उसका हिस्सा बनना चाहता हूँ, मैं उसके साथ पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ। तो यदि ऐसा स्थिति है कि आप कंपनी का, आ, स्टोरी का हिस्सा बना रहना चाहते हैं तो नहीं बेचेंगे, और ऐसा सब सोचने लग जाए तो वहीं पे शेयर का दाम ऊपर भागता है रॉकेट की तरह, और स्काई is the limit. फिर क्या होगा आगे कोई प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है। अभी देख सकते हैं कि इतने ही दिनों में वो लगभग एक सौ बीस तीस परसेंट बढ़ चुका है, डबल से भी ऊपर हो चुका है within three four months, three months के अंदर अंदर। तो अपने वैसे ही यहाँ पर बता रहे हैं कि राइट इश्यू में यदि मान लेते हैं पंद्रह रुपये बाज़ार में दाम, आ, कंपनी ने आपको ऑफर की और बाज़ार में बीस रुपये उसका दाम हो जाएगा, राइट्स स्टेबल हो जाने के बाद, मतलब स्टेबलाइज हो जाए, तो ये, अ, फैक्टर को डिस्काउंट करने के बाद उसका दाम बीस रुपये चल रहा है, तो पाँच रुपये इज़ अ बोनस। ठीक है, तो चलिए इसी के ऊपर बेस करके अपने पहले तो राइट इशू लिखेंगे। राइट इशू है क्या, तो अपने कॉपी में हेडिंग डालिए राइट्स इशू।
लिखेंगे राइट्स इशू। राइट्स इशू का मतलब सबसे पहले लिख रहे हैं when shares offered to the existing shareholders, offered for the issue, offered for the issue to the existing shareholders, shareholders at concessional, concessional price or discounted price is called right issue, is known as rights issue. Rights issue, it includes, it includes element of bonus share. ठीक है। Following steps, following steps to be applied, following steps to be applied for computing, for computing EPS. हमें EPS निकालना है, हमारा तो टारगेट EPS है। तो EPS निकालने के लिए आपको क्या स्टेप फॉलो करना है, बोला स्टेप वन, आप सबसे पहले क्या निकालोगे, तो बोलते हैं स्टेप वन, सबसे पहले अपने कैलकुलेट करेंगे, आ, थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस। तो theoretical calculate theoretical ex rights price कैसे आएगा थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस, तो आप यहाँ पे लिखेंगे थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस कैसे आएगा।
Is equal to number of shares outstanding, जब मतलब number of shares outstanding before right issue, नीचे लिखते हैं क्योंकि बड़ा होगा ये, equals to number of shares outstanding before rights issue multiplied by, अब जो आपका दाम चल रहा है नंबर ऑफ शेयर्स आपका आउटस्टैंडिंग है बिफोर राइट इश्यू और मल्टीप्लाइड बाय जो आपका फेयर वैल्यू चल रहा है, ठीक है, plus number of shares, number of shares in rights issue, number of shares in right issue multiplied by, multiplied by rights issue price, multiplied by rights issue price, ठीक है, डिवाइडेड बाय, इसको आप डिवाइडेड बाय करेंगे किससे, तो नंबर ऑफ शेयर्स से डिवाइड करेंगे, number of shares, number of shares before rights issue, ठीक है, number of shares before right issue plus number of shares issued in, uh, number of right issues, number of rights issue. तो आप समझ गए कि इससे जो मिलेगा आपको, इससे मिलेगा आपको number of shares outstanding before right issue multiplied by fair value, और इससे आपको मिलेगा करंट जो कॉस्ट है मार्केट में क्या दाम चल रहा है एग्जिस्टिंग शेयर्स का वो, plus number of shares in right issue multiplied by right issue price divided by number of shares before right issue plus number of right issue. इससे आपको मिल जाएगा थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस। यदि मैं मान लूँ कि जो एग्जांपल मैंने यहाँ लिखा कि बाजार में दाम इक्कीस रुपये चल रहा है, जिस दिन ये अनाउंसमेंट आया उस दिन फेयर वैल्यू इक्कीस था और पंद्रह रुपये में कंपनी ने ऑफर किया, तो आप समझ सकते हैं, और कंपनी ने ऑफर किया कि those who have five shares they are entitled to get one share. अब आप सोचो, मैं इसी पे कैलकुलेशन कर रहा हूँ कि कंपनी का टोटल नंबर ऑफ शेयर्स ही पाँच ले लो, ठीक है, नंबर ऑफ शेयर्स ही पाँच ले लो, तो यदि कंपनी का टोटल नंबर ऑफ शेयर्स मैं पाँच लेता हूँ तो number of shares five multiplied by आपका एक शेयर का दाम चल रहा है रुपीज ट्वेंटी वन प्लस जिनके पास एक शेयर है, सॉरी फाइव शेयर है, they will get one share as a right issue, तो उनको एक शेयर राइट इशू में मिल जाएगा, ठीक है। और एक शेयर कितने में मिलेगा, तो मल्टीप्लाइड बाई पंद्रह रुपये में मिल जाएगा। तो सीधी सी बात है कि एक बंदा के लिए आप जैसे इन्वेस्टमेंट चैप्टर में वेटेड एवरेज कॉस्ट निकालते थे वही तो निकाल रहे हैं, उसी को यहाँ पर थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस बोल रहे हैं कि आपके पास यदि बाजार में इक्कीस रुपये में एक शेयर अवेलेबल है तो पाँच शेयर का टोटल कीमत हो गया। In order to get one extra आपको पाँच शेयर इक्कीस रुपये के रेट से खरीदना पड़ेगा और एक शेयर आपको तब जाकर पंद्रह रुपये में मिलेगा। So total number of equity आपके पास कितने हो गए तब, तो बोलते हैं कि हम, आ, आपके पास या कंपनी के पास भी मैं वही लेके चल रहा हूँ कि कंपनी के पास पहले पाँच थे, अभी एक और इश्यू हो गया तो छः, तो आपका यहाँ पर रिजल्ट इसे सॉल्व करेंगे तो five into twenty one plus one into fifteen, तो ये क्या हो जाएगा फाइव इंटू ट्वेंटी वन, ठीक है, ये एक सौ पाँच आ रहा है प्लस पंद्रह रुपये divided by six, divided by six, तो आप छः से डिवाइड करोगे तो divided by six, the resulting figure क्या आया वो देख लीजिए। तो one two zero divided by six करो, क्या रिजल्ट आता है वो लिख दीजिए, बोला बीस रुपये। तो ऐसे निकलता है आपका वेटेड एवरेज कॉस्ट। बेटा कुछ भी नहीं है ये, आप देखो आपको लगेगा कि बहुत डिफिकल्ट चीज़ कर रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, फॉर्मूला लिखने से आप घबरा जाते हो। बट ऐसे मैं बोलूँ कि वेटेड एवरेज कॉस्ट, यदि मैं सोचूँ हो मैंने ये ऑफर सुना और मैं ख़रीदने चला गया और कंपनी ने बोला जिनके पास पाँच शेयर है, रिलायंस ने पंद्रह शेयर पे एक शेयर दिया था, मैं आपको बता दूं, वैसे यहाँ पर मैं ऑफर डाल रहा हूँ जिनके पास पाँच शेयर है कंपनी उनको एक शेयर देगी, वो भी आ, रिकॉर्ड डेट पर होने पे, मान लो ये रिकॉर्ड डेट है, इस डेट के पे जिनके पास रहेगा पाँच शेयर उनको एक शेयर देंगे और एक शेयर पंद्रह रुपये में देंगे। तो फ़ायदा तो है ही है कि एक शेयर आपको पंद्रह रुपये में मिल जाएगा। तो ये प्रॉफिट है कि एक शेयर आपको प्रॉफिट लेके आ रहा है, लेकिन वो एक आ, पाँच रुपए का प्रॉफिट पाने के लिए आपके पास पहले से पाँच शेयर होने चाहिए, अदरवाइज नहीं है तो आप खरीदो, यदि आपके पास नहीं है तो परचेज करो, और रिकॉर्ड डेट के पहले कोई पहले से रख रखा उसको भी मिल जाएगा, और रिकॉर्ड डेट पे जो अभी खरीदा है सुनकर, अनाउंसमेंट सुनकर खरीदा है उसको भी मिलेगा, क्योंकि अटेंडेंस अभी लगा नहीं है। जिस दिन अटेंडेंस लगेगा उस दिन, मतलब समझ रहे हो ना, कंपनियां अनाउंसमेंट की कि मैं इस दिन अटेंडेंस लगाऊंगा, यहाँ पर अटेंडेंस लूँगा और जिसके पास पाँच होगा उनको मैं एक दे दूंगा। तो सीधी सीधी सी बात है ना कि कंपनी यहाँ पर अटेंडेंस ले रही है, यहाँ पर अनाउंस कर रही है, तो अनाउंस जिस दिन की ना उस दिन इक्कीस रुपये दाम चल रहा था फेयर वैल्यू, और अटेंडेंस लगा और अटेंडेंस के बाद का हमें वैल्यू एस्टिमेट करना, उसको बोल रहे हैं थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस क्या है या थ्योरेटिकल फेयर वैल्यू क्या है उसको बोलते हैं। तो ये हम लोग निकाल रहे हैं। अभी यहाँ पर आप देख लो ठीक ढंग से किसका दाम बीस रुपये चल रहा है। अभी अब एक बच्चा भी कैलकुलेट करेगा, देखो कि यहाँ पर बाज़ार में यदि इसका दाम बीस रुपये है तो कंपनी आपको पंद्रह रुपये में ऑफर करी है। ये निकला क्या मेरा थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस निकला कि जब राइट्स इशू वाला बेनिफिट कट जाएगा तो शेयर का दाम क्या चलेगा, और वो थ्योरेटिकली कैलकुलेट हुआ क्योंकि एग्जैक्टली क्या चलेगा no one can, can predict. Reliance तो ऊपर भाग गया, नीचे कहाँ आया। तो ये तो आप इसीलिए इसको थ्योरेटिकल एक्स राइट बोल रहे हैं क्योंकि ये एस्टिमेट किया जाता है, ये एक्चुअल होता नहीं है, एक्चुअल कुछ और भी हो सकता है। तो that's why actual factor change होगा, सिचुएशन चेंज होगा, डिमांड चेंज होगा, इकोनॉमी चेंज होगा, तो वो आपका फैक्टर के कारण आपका प्राइस भी जो है वो ऊपर नीचे हो सकता है, नीचे भी जा सकता है, कोई ज़रूरी नहीं कि ऊपर ही जाए। तो यहाँ पर आपका ट्वेंटी रुपीज़ हो गया थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस। अब हम लोग बात करेंगे कि आ, दूसरा हमें स्टेप नंबर टू जो निकालना होता है उसको बोलते हैं adjustment factor. Step number two, calculate adjustment factor. Adjustment factor, adjustment factor क्या होता है, कैसे निकलता है, तो आप निकालेंगे adjustment factor is equal to, इससे भी घबराने की जरूरत नहीं, मैं एक्सप्लेन करूंगा, एलाबोरेट करूंगा। Adjustment factor is equal to होता है आपका fair value per share divided by theoretical ex right, theoretical ex right price, तो divided by theoretical ex rights price. आपका फेयर वैल्यू है रुपीज ट्वेंटी वन डिवाइडेड बाई ये हो गया आपका twenty, rupees twenty. So this is equal to rupees, sorry this is equal to क्या, ट्वेंटी वन डिवाइडेड बाई ट्वेंटी करेंगे तो क्या होगा, twenty one divided by twenty is equal to one point zero five, one point zero five.
तो इसको अपने एडजस्टमेंट फैक्टर कहते हैं। This is called adjustment factor. मैंने ये बोनस एलिमेंट निकाल लेता है। Adjustment factor is nothing but the way of calculating bonus element, यानी आपका बोनस एलिमेंट कैसे निकलेगा उसकी बात कर रहे हैं यहाँ पर। आप ये बोनस एलिमेंट निकालें तो adjustment factor is nothing but bonus element, bonus element in right shares. तो राइट शेयर्स में बोनस एलिमेंट कैसे निकलता है मैं आपको समझा दूंगा नंबर से, आपको बिल्कुल समझ में आएगा। यहाँ पर अभी केवल दो स्टेप आपने सीखा है कि आपको थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस निकालना पड़ता है, आपको गेस करना पड़ता है कि एक शेयर का दाम क्या होगा। तो आपका एक शेयर का दाम जो थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस है वो ट्वेंटी रुपीज़ आया, जबकि बिफोर, आ, आपका मतलब जो दाम था वो पहले उसका दाम इक्कीस चल रहा था, लेकिन राइट इशू होने के बाद उसका दाम बीस रुपया हो जाएगा। आपको वो चीज़ कितने में मिला, तो आपको मिला पंद्रह में। तो आपका बेनिफिट कितना है कैलकुलेट करो, आपका बेनिफिट कितना है, ट्वेंटी वन माइनस फिफ्टीन या ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन। तो ऑब्वियस है कि ट्वेंटी माइनस फिफ्टीन ना, क्योंकि बाद में उसका दाम तो बीस रुपये चलेगा ना। तो आपने तो पहले एस्टिमेट किया कि हाँ ठीक है अभी ये ऑफर चल रहा है, अभी ये बेनिफिट है तो दाम इक्कीस है, लेकिन बाद में जाकर क्या हो जाएगा, जैसे ही एक्स राइट होगा उसका दाम कम आ जाएगा क्योंकि सप्लाई साइड बढ़ जाएगा, दाम नीचे गिरेगा। You have done the calculation और आपका ट्वेंटी रुपीज़ आया। तो इसका मतलब फ़ायदा आपका कितना रुपए का है, पाँच रुपए का फ़ायदा है, पाँच रुपए का फ़ायदा है आपको निकला है, पाँच रुपए का फ़ायदा टोटल। तो आप समझ सकते हैं कि पाँच रुपए का फ़ायदा हुआ है आपका टोटल इसके ऊपर। और ये पाँच रुपए का फ़ायदा पाने के लिए अल्टीमेटली आपको पाँच शेयर ख़रीदना पड़ा है और एक शेयर आपको एट, क्या बोलते हैं, राइट इशू प्राइस जो है वो पंद्रह रुपये में भी ख़रीदना पड़ा, तब जाके आपके पास आया ये पाँच रुपये का benefit. So in order to have five rupees का प्रॉफिट आपको इतना इन्वेस्टमेंट करना पड़ा। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर एडजस्टमेंट फैक्टर हम लोग बोनस एलिमेंट कैसे निकालेंगे, जब हम लोग अभी नंबर्स लिखेंगे मैं आपको वहाँ पर समझा दूंगा। अभी एग्जाम्पल लिख रहे हैं, ये जो हमने किया है इसके ऊपर एग्जाम्पल लिखेंगे कि आप क्या करेंगे। अब स्टेप टू हो गया ना, स्टेप थ्री वेटेड एवरेज कैसे निकालेंगे। Step three, step three while calculating, while calculating weighted average number of shares, while calculating weighted average number of shares, adjustment factor, adjustment factor should be applied like bonus shares. Adjustment factor should be applied like bonus shares. ठीक है ना। बोनस शेयर्स का जो ट्रीटमेंट आपने किया था वैसे ही आपको एडजस्टमेंट फैक्टर का ट्रीटमेंट करना है, क्योंकि ये बोनस एलिमेंट ही है। तो उसका आपको कैसे निकालना है, तो आप क्या करेंगे, जो आपका, आ, नंबर ऑफ शेयर्स होगा, number of shares, number of shares multiplied by adjustment factor, adjustment factor multiplied by time factor, time weight या टाइम फैक्टर। तो टाइम फैक्टर से आप क्या करेंगे, जो टाइम रेशियो है उससे मल्टीप्लाई करेंगे, you will get the weighted average number of shares आपको मिलेगा, weighted average number of shares मिलेगा। इवन आपको लास्ट ईयर का भी weighted average number of shares को रिवाइज करना पड़ेगा, क्योंकि आपने बोनस का क्या ट्रीटमेंट सीखा है कि कंपेरेबल बनाने के लिए हम लास्ट ईयर का भी जाकर डेटा को चेंज करते हैं। तो while calculating weighted average number of shares, adjustment factor should be applied like bonus shares. मैंने जो बोला उसका मतलब यही है कि आप तो नॉर्मल जो करते हो वो करोगे, लेकिन लास्ट ईयर का डेटा को भी जाकर जैसे बोनस शेयर में किए थे वैसे ही आपको इसका भी ट्रीटमेंट करना होगा। आप देखिए कि एग्जाम्पल से अपने इस बात को पूरा क्लियर कर लेंगे। तो हेडिंग डालेंगे एग्जाम्पल और लिखेंगे, एग्जाम्पल में आप लिखेंगे 2018-19, नंबर ऑफ इक्विटीज लिख दो, number of equity shares 5 lakhs, ठीक है, और प्रॉफिट लिख दोगे, profit for equity share holders, या शॉर्टकट लिखो ना ईपीएस, हम लोग एक सम किए थे वैसे ही, earning per share is equal to rupees 4, चार रुपये अर्निंग पर शेयर है। ये डेटा हमारे पास 18-19 का है, अभी हमारे पास डेटा 19-20 का लिखते हैं। तो 2019-20 में क्या है, तो 2019-20 में आपका प्रॉफिट जो है वो बता दिया, profit for, profit for equity share holders, for equity share holders is equal to, तो यहाँ पे प्रॉफिट आपका बता दिया है कि आपका प्रॉफिट जो है वो 35 लैक्स है, 35 लाख का प्रॉफिट हुआ है। और यहाँ पे बता दिया कि राइट्स इशू किए हैं अपने, राइट्स शेयर्स इशूड, ठीक है ना, right shares issued at the rate of at the rate of rupees 15 in the ratio of on date भी डाल दीजिए। तो फर्स्ट अप्रैल से अपना अकाउंटिंग ईयर स्टार्ट होता है, अप्रैल में June, on first June 2019 in the, uh, one, uh, one share, one shares, one share for every 5 shares held, 5 shares held. तो राइट्स इशू अपने कर रहे हैं, issued at the rate of rupees 15 on 1/6/19, one shares for every 5 shares held. एक शेयर्स देंगे 5 के बदले में। तो यहाँ पर अब हमारा बात हो गया कि अपने फेयर वैल्यू क्या चल रहा है, तो लिखेंगे fair value, fair value before rights issue rupees 21, rupees 21। अभी आपसे बोल रहा है calculate, calculate basic EPS, basic EPS for the year 2019-20, for the year 2019-20, 2019-20 के लिए आपको बेसिक ईपीएस निकालना है। And, uh, also calculate, and also calculate, calculate revised EPS, revised basic EPS for the year 18-19, for the year 2018-19। तो हमें ईपीएस निकालने के पहले हमारा सारा फोकस होना चाहिए कहाँ पर, तो वेटेड एवरेज निकालने पे हमारा फोकस होना चाहिए। तो हम लोग सबसे पहले पिछले साल का डेटा के बारे में सोचेंगे नहीं, हमारा फैक-, एडजस्टमेंट फैक्टर निकालना हमारा टारगेट होना चाहिए। तो आपका सबसे पहले सॉल्यूशन हेडिंग डाल दीजिए, सॉल्यूशन, और आप लिखेंगे सबसे पहले थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस निकालेंगे। तो theoretical ex right price, theoretical ex right price is equal to कैसे निकलेगा आपको अच्छे तरीके से पता है कि total number of shares outstanding है 5 lakh, total number of shares outstanding है बिफोर राइट इशू 5 लाख, और शेयर का दाम चल रहा है क्या, फेयर वैल्यू है 21, तो 5 लाख इंटू 21, और ऑफर किया गया क्या रेशियो में, तो बोला गया कंपनी ने ऑफर किया है 1 shares for every 5 shares held, 1 shares for every 5 shares held, यानी एक शेयर कंपनी देगी हर 5 शेयर के बदले में, तो 5 लाख के बदले में कितना शेयर्स देगी, 1 लाख शेयर्स।
तो राइट इशू आएगा एक लाख शेयर्स और कंपनी ऑफर करेगी पंद्रह रुपए के रेट से, divided by total number of equity. तो टोटल नंबर ऑफ इक्विटी हो जाएगा ये फाइव लैक्स प्लस वन लैक्स यानी वन लाख, तो सिक्स लाख से आप डिवाइड करोगे तो ये हो गया five lakh into twenty one is equals to दस लाख, आप, एक करोड़ पाँच, मतलब एक करोड़ पाँच लाख आ रहा है, one zero five double zero triple zero, और फिर ये हो गया पंद्रह लाख, तो प्लस पंद्रह लाख इसमें ऐड कर दीजिए, पंद्रह लाख ऐड कर दिया तो टोटल फिगर एक करोड़ बीस लाख डिवाइडेड बाई आप क्या करेंगे तो डिवाइडेड बाई हो जाएगा आपका नंबर ऑफ इक्विटी सिक्स लैक्स। तो theoretical ex right price divided by छः लाख कर दीजिए तो ये बीस रुपया, हम लोग ऑलरेडी रेशियो पे तो यही चीज़ निकाले थे ट्वेंटी रुपीज़, यही मैंने तो नंबर सेम ही रखा था ना वहाँ पर, देखिए ठीक से। तो मैंने जब ये एक्सप्लेन किया था तो मैंने पाँच शेयर रखा था कि कंपनी का टोटल पाँच शेयर है और पाँच पर एक शेयर यदि कंपनी राइट इशू करता है तो उस केस में आपका क्या हो जाएगा। तो देखिए रेशियो पे अप्लाई करिए या टोटल फिगर पे अप्लाई कीजिए, एक ही बात है। आपकी एग्जाम में टोटल पे करके दिखाना है, रेशियो पे अप्लाई मत करिएगा, रेशियो पे जल्दी से आ जाता है आंसर, लेकिन आप टोटल पे करके दिखाएँगे, अदरवाइज मार्क्स डिडक्ट करेगा वो लोग। तो थ्योरेटिकल एक्स रेट प्राइस ट्वेंटी आ गया। अभी आप यहाँ पर एडजस्टमेंट फैक्टर निकालेंगे तो नेक्स्ट स्टेप होगा आपका एडजस्टमेंट फैक्टर। तो calculate adjustment factor, adjustment factor कैसे है, fair value before ex right, तो fair value before right issue, fair value before right issue divided by theoretical ex right price. तो थ्योरेटिकल एक्स राइट प्राइस क्या है वो आप लिख देंगे, आपने कैलकुलेट किया है स्टेप वन में। तो fair value before ex right है ट्वेंटी वन रुपीज़ डिवाइडेड बाई आपका क्या हो जाएगा twenty is equals to one point zero five. इसको अपने एडजस्टमेंट फैक्टर बोलते हैं और वक्त आने पे मैं समझाऊँगा, ये बोला भी हूँ कि ये, आ, एडजस्टमेंट फैक्टर जो है वो बोनस एलिमेंट क्यों है, तो इसी सम्स में समझाऊँगा मैं, तो आप ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ पर मैं weighted average number of shares निकालने जा रहा हूँ, तो आपका क्या होगा, तो weighted average number of shares आप लिखोगे यहाँ पर weighted average number of shares is equals to, तो weighted average number of shares यहाँ पे कैसे निकल कर आएगा, तो weighted average number of shares is equals to यहाँ पर होगा आपका, आ, फॉर द ईयर 1920 कर रहे हैं, 19-20, तो आपके पास शुरू में शेयर्स कितना था, तो बोलते हैं शुरू में शेयर्स 5 लाख था, तो 5 lakh shares multiply, multiplied by adjustment factor 1.05 multiplied by time factor. तो टाइम फैक्टर आप देख लीजिए ना कि आपका टाइमलाइन पर यदि आप डालेंगे, टाइमलाइन पर डालेंगे तो अपने कोई हड़बड़ी नहीं है। यहाँ पर आपको मैं दिखा दूँ तो ये हमारा एक बड़ा फ्लैग है और ये एक फ्लैग है और बीच में एक फ्लैग ये है जहाँ पर अपने राइट्स इशू किए हैं। तो ये हमारा यदि देखेंगे ये हमारा डेट है फर्स्ट अप्रैल 19, ये डेट है थर्टी फर्स्ट मार्च 20 और ये डेट है जिस दिन हमने डाला है 1/6/19। तो यहाँ से यहाँ तक हमारा सिर्फ 2 महीना ही आ रहा है, 2 मंथ्स। तो हमारा 2 महीना, हमारा एडजस्टमेंट फैक्टर 2 महीने के लिए इफेक्टिव है, अप्रैल और मई, क्योंकि फर्स्ट जून को राइट इशू किया गया है। तो यहाँ पर आपका बोनस एलिमेंट जो है वो बिगनिंग से ही माना जाता है। आपको अच्छी तरीके से पता है कि बोनस एलिमेंट आपको किससे लेना है, बिगनिंग से लेना है। तो यहाँ पे बोनस एलिमेंट जो है ना वो कैसे आ जाता है, 1 पॉइंट एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका बोनस शेयर का इफेक्ट आ जाएगा। तो 1.05 से मल्टीप्लाई कर दिए, multiplied by two by twelve, multiplied by two by twelve, तो two into, uh, two by twelve कर दिए। प्लस यहाँ के बाद आपका नंबर ऑफ शेयर्स जो है ना, यहाँ तो 5 लाख था, अभी यहाँ पे 5 लाख, 1 लाख और इशू हो गया। तो अभी यहाँ से आपका अब एडजस्टमेंट फैक्टर नहीं है, अब तो शेयर इशू हो गया है, तो आप यहाँ पे 6 लाख शेयर हो गए, 5 लाख थे और 6 लाख आपने इशू कर दिया, तो इसके अंदर में 6 लाख इंटू, आप ऐसे भी कर सकते हैं, मैं आपको ब्रेकअप बताऊंगा थोड़ी देर में, 6 लाख इंटू, आ, ten by twelve, six into ten by twelve. तो अभी यहाँ पर आप ऐसा कर सकते हैं कि आपका पाँच लाख, पाँच lakh multiplied by one point zero five multiplied by two divided by twelve, तो ये हो गया आपका 87,500 plus 6 lakhs into 10 divided by 12, 5 lakh. तो resulting figure is five lakh eighty seven thousand five hundred weighted average number of shares आया। Weighted average number of shares आया five eighty seven five hundred shares. अब बच्चा को मैं और इसको मतलब डिकोड कर दूंगा कैसे weighted average number of shares है। देखो ठीक से, बोनस एलिमेंट कितना था? तो बोलते हैं बोनस एलिमेंट पाँच शेयर पर एक शेयर दिया गया, पाँच शेयर पर एक शेयर दिया गया। एक शेयर का फेयर वैल्यू कितना है आप देख लीजिए। तो बोलते हैं कि यदि अपने ये पाँच लाख पे कैलकुलेशन करते हैं तो पाँच लाख शेयर पर एक लाख शेयर्स हमें टोटल हमने इशू किया है। पाँच लाख शेयर्स पर एक लाख शेयर्स हमने एज ए बोनस इशू किया है। अब यदि मैं मार्केट में जो फेयर वैल्यू होता, जो थ्योरेटिकल एक्स राइट वैल्यू था, बोलते हैं कि यदि मैं मार्केट में इशू करता फेयर वैल्यू पे तो इशू करने के कारण दाम गिर जाता, तो उसके कारण बाजार में दाम चल रहा होता बीस रुपए। तो यदि मैं बीस रुपए में इशू करता ना एक लाख शेयर, ये लॉजिक समझ रहे हैं आप। अब आप लॉजिक समझ के करो तो बोलते हैं यदि मैं मार्केट में एक lakh share, if right shares issued at fair theoretical ex right price, at theoretical ex right price मतलब कि थ्योरेटिकल फेयर वैल्यू, तो if right shares issued, right shares issued, ये एग्जाम में नहीं लिखना है, ये आपका नोट बन रहा है। तो if right shares issued at theoretical ex right price, मतलब एज्यूम कर लिया जाए कि वही दाम चलता यदि बाजार में हम शेयर इशू करते तो दाम नीचे की तरफ आ जाता और बीस रुपया होता। तो if right shares issued at theoretical ex right price, that is, that is at the rate of rupees twenty, बीस रुपए में यदि हम बेचते तो हमारे पास टोटल कंसिडरेशन कितना रिसीव्ड होता है? Total consideration, total consideration would be क्या होता? So total consideration would be one lakh multiplied by twenty rupees, यानी कि बीस लाख रुपए आता। टोटल कंसिडरेशन मेरे को बीस लाख मिलता, लेकिन अपने टोटल कंसिडरेशन बीस लाख मिलता, लेकिन एक्चुअल कंसिडरेशन रिसीव्ड कितना है? Actual consideration received is equals to है आपका एक लाख शेयर्स पर मुझे पंद्रह रुपए करके ही मिला, तो पंद्रह लाख रुपए मिला।
Therefore total bonus कितना मैंने दे दिया, देयरफॉर टोटल बोनस शेयर्स कितना दे दिया, टोटल बोनस इन रुपीस कितना दे दिया, in rupees is equal to पंद्रह, बीस लाख माइनस पंद्रह lakh is equal to five lakhs, पाँच लाख रुपए का मैंने बोनस दे दिया। यदि मैं इसे शेयर्स के टर्म्स में बोलूँ कि यदि मैं आ, ये बोनस शेयर के टर्म्स में कितना दे दिया, पाँच लाख रुपए में कितने शेयर्स आते, so number of shares, number of shares that could be, that could be purchased out of bonus in rupees is equal to पाँच लाख डिवाइडेड बाय बाजार में दाम चल रहा था बीस रुपए, ठीक है ना, पाँच लाख पच्चीस हजार शेयर्स। तो number of shares that could be purchase out of bonus, जो पाँच लाख रुपए कंपनी छोड़ दी उसके अगेंस्ट में company number of shares that could be purchase out of bonus, मतलब कि मैं आपके सेंस में लिख दिया ये कितना हो सकता है, तो पच्चीस हजार शेयर्स आ जाता। अब देखो यदि मान लेते हैं कि number of bonus shares total पच्चीस हजार, इसके अंदर में आपका पच्चीस हजार shares as a bonus element है। आप ऐसे भी इसको अल्टरनेटिव वे में भी ऐसे सोच सकते हो, मैं केवल आपके, आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ, आपके लॉजिक क्लियर करने के लिए, बोनस एलिमेंट वाला बात प्रूव करने के लिए। वहाँ नहीं लिखा हुआ, वहाँ तो बस थ्योरेटिकल एक्स रेट लिखा हुआ और एडजस्टमेंट, बट इसके पीछे जो हिडन मीनिंग है वो मैं आपको एलाबोरेट कर रहा हूँ। यदि कंपनी यदि फेयर वैल्यू में इशू करती तो उसके अगेंस्ट में पंद्रह जो रुपए मिले उसके अगेंस्ट में कितना शेयर इशू करती, तो नंबर ऑफ, मैं अल्टरनेटिव वे में बोल रहा हूँ, number of shares, number of shares to be issued, to be issued against consideration received, consideration received. तो जो कंसिडरेशन मिला है उसके अगेंस्ट में यदि कंपनी शेयर इशू करती तो कितना करती, तो कंपनी को मिला पंद्रह लाख रुपए, एक लाख मल्टीप्लाइड बाई पंद्रह रुपए करके पंद्रह लाख रुपए डिवाइडेड बाई यदि company number of shares to be issued against consideration receipt, तो पंद्रह लाख रुपए कंपनी को मिला और एक शेयर यदि बीस रुपए के रेट से कंपनी इशू करती divided by 20। तो number of shares to be issued against consideration received at fair value भी लिख दीजिए, एट फेयर वैल्यू, कि फेयर वैल्यू पे यदि शेयर इशू करते, फेयर वैल्यू मतलब कि theoretical ex right price, theoretical ex right price, तो कितना शेयर्स होता है वो अपने लिख रहे हैं। तो 1 lakh into 15 divided by 20 is equals to आपका कितना शेयर्स आता है आप देख लीजिए। तो दिस इज 75,000 शेयर्स, 75,000 शेयर इशू करना पड़ता। इसे आपको ज़्यादा और बेटर समझ में आएगा क्योंकि वहाँ पे मैं बीच में क्या किया, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से डाल दिया। तो number of shares to be issued against consideration received at fair value is equal to 75,000। Actual number of shares issued कितना है, तो actual number of shares issued, shares issued is equals to है आपका 1 लाख शेयर्स। 1 लाख शेयर्स बोनस, आ, मतलब राइट इशू में दिया है, तो देयरफॉर बोनस शेयर्स कितना हो गया इसके अंदर में, तो बोनस शेयर्स, और बोनस शेयर्स का मतलब होता है जिसके अंदर, जिसके अगेंस्ट में कंसिडरेशन नहीं मिला हो, तो bonus shares is equal to हो जाएगा 1 lakh shares minus 75,000 shares, the difference 25,000 shares is the bonus element. अब जो एडजस्टमेंट देखो यही था बोनस शेयर्स वाला। अब एडजस्टमेंट फैक्टर से ना जो मल्टीप्लाई किया आप देख लीजिए, 5 लाख इंटू 1.05 करिए, 5 लाख एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करने से बोनस का इफेक्ट आ जाता है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ ना कि आप ना ये वाला दिस इंटू दिस करके देखिए क्या आता है। 5 लैक्स इंटू 1.05 करिए कितना आता है, 5,25,000। इसका मतलब ये कि एडजस्टमेंट फैक्टर जो आपको कुछ बताया नहीं बट उसका मतलब यही है कि एडजस्टमेंट फैक्टर में बोनस एलिमेंट है, वो बोनस एलिमेंट्स कैसे निकल आएगा, तो 5 लैक्स में आप क्या करेंगे 1.05 जो एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो रिजल्ट आ जा रहा है। तो आप इससे आपको बेटर समझ में आएगा। ये जो अल्टरनेटिव वाला है कि number of shares to be issued against consideration received at fair value, तो यदि फेयर वैल्यू जो रुपया हमें मिल रहा है राइट इशू करके तो नंबर ऑफ शेयर्स 75,000 इशू होता, but actual number of shares issue करना पड़ा है 1 लाख क्योंकि कंसेशनल रेट पे इशू हुआ, तो वो बोनस शेयर्स एलिमेंट कितना हो गया, बोनस शेयर्स हो गया 25,000 शेयर्स। वो हम कैसे निकाल रहे हैं, तो ये आपको ऐसे एग्जाम में नहीं दिखाना है, ये एग्जाम में नहीं दिखाना है आपको, एग्जाम में तो ये दिखाना है जैसे मैं किया हूँ, theoretical ex right price, adjustment factor. But एक बच्चा को मैं बोला ये adjustment factor is nothing but the bonus element, बच्चा घबरा गया, अरे कैसे हो गया ये बोनस एलिमेंट, कैसे आप समझाओ मुझे कि ये बोनस एलिमेंट है, ये बोनस शेयर है। मैं बोल रहा हूँ कि adjustment factor is nothing but the bonus share, तो बच्चा तो घबरा ही गया ना कि भाई बोनस शेयर है कैसे। तो मैंने उसी चीज़ को एक्सप्लेन करने के लिए ये नंबर्स लेकर आपको ये बात लिखा और ये मेरे दिमा-, दिमाग में बहुत बार खुद जब मैं ए एस ट्वेंटी पढ़ रहा था तो मेरे दिमाग में बहुत बार चला कि आखिर ये हुआ कैसे, एडजस्टमेंट फैक्टर क्या है। तो बाद में बहुत सोचने के बाद ये आइडिया डेवलप हुआ कि हाँ ठीक है, ये ऐसे करने से इसका मतलब ये निकलता है। वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, आपसे मैंने साझा कर लिया कि मैंने इसके प्रति क्या सोच रखा है, वो मैंने आपको यहाँ पर बताया। तो ये आपका एडजस्टमेंट फैक्टर हम लोग जो होता है ना, अब देखिए बोनस एलिमेंट वाला बात, तो यदि कोई बोनस एलिमेंट में क्या होता है कि बोनस कभी भी इशू हो, बिगिनिंग में ही तो मान लेना पड़ता है ना कि बोनस इशू हो गया, तो इसीलिए बिगिनिंग में ही आपको इफेक्ट डालना पड़ता है। तो that's why यहाँ पर अब सॉल्यूशन का हिस्सा चलेगा। यहाँ पर weighted average number of shares निकल आया था, तो five lakhs into one point zero five. अब बच्चा के मन में ये वाला भी आएगा, प्लस सर जो आपने किया ना छः लाख इंटू दस बाई बारह, तो ये मेरे को थोड़ा समझ में नहीं आया। फिर से मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ, फिर से लिखता हूँ, weighted average number of shares is equal to, ये तो क्लियर है कि सर पाँच लाख था, ठीक है, प्लस पच्चीस हजार बोनस का हो गया इंटू टू बाई ट्वेल्व, ये सर समझ में आया, प्लस तो बेटा ये पाँच पच्चीस तो समझ में आ रहा है ना तुम्हें, तो तुम वही करो, पाँच पच्चीस इंटू टू बाई, सॉरी आगे पाँच पच्चीस into ten by twelve, bonus वाला इफेक्ट इसके आगे भी बढ़ा दिया आपने, ठीक है, टेन बाई ट्वेल्व, और प्लस, प्लस आपने पिचहत्तर हजार शेयर्स इशू किया है पैसे लेकर, तो ये हो गया आपका टेन बाई ट्वेल्व। सॉल्व करिए तो ये तो आप यहाँ से लेके यहाँ तक आप करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, पाँच लाख पच्चीस हज़ार इंटू टू बाई ट्वेल्व, पाँच पच्चीस into two divided by twelve, the resulting figure is eighty seven five hundred. इधर में भी पाँच लाख पच्चीस हज़ार into ten by twelve, four lakh thirty seven thousand five hundred, और पिचहत्तर हज़ार शेयर्स, पिचहत्तर हज़ार shares into ten by twelve is equal to sixty two thousand five hundred. Total करेंगे this plus four thirty seven five hundred plus eighty seven five hundred is equal to कितना, five eighty seven five hundred, five eighty seven five hundred. कैसे भी निकाल लो, वही यदि समझ में आ गया ना तो आप कैसे भी कर दोगे, लेकिन एग्जाम में ऐसे करना है, theoretical ex rate price, adjustment factor, लेकिन आपके मन में जो क्वेश्चन चल रहा होगा ना उसको सॉल्व करने के लिए मैंने ये एफर्ट डाला है, ये वाला आप अल्टरनेटिव वाला अप्रोच पे ध्यान दोगे। Number of shares to be issued against, uh, consideration, Number of shares to be issued against consideration received at fair value, तो ये आता, और actual number of shares issued अपना कितना है वो मैंने लिख दिया, तो बोनस शेयर्स मेरा बोनस शेयर्स एलिमेंट कितना है, तो जो मैं एडजस्टमेंट फैक्टर को बोल रहा था कि वो बोनस एलिमेंट है वो मैं प्रूफ करके दिखाया। यहाँ पे मैं कोई एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई नहीं किया हूँ, मैंने क्या किया बोनस एलिमेंट वाला इफेक्ट डाला। ओके 5 लाख और 25,000 हमारा बोनस शेयर है, मैंने जोड़ दिया और 5,25,000 का टू बाई ट्वेल्व किया। उसके बाद पाँच पच्चीस इंटू टेन बाई ट्वेल्व और पिचहत्तर हज़ार शेयर्स के अगेंस्ट में तो कंसिडरेशन आया ही है, तो पिचहत्तर हज़ार इंटू टेन बाई ट्वेल्व के आंसर आ गया five eighty seven five hundred आ गया। तो ये आपका खुद का आर एन डी था, आप बोल सकते हैं योर रिसर्च एंड डेवलपमेंट था ये, आप अपने लिए ऐसा किए। आपके मन में फिर भी कोई क्वेरी हो मेरे से क्लियरली पूछिए, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम लोग जैसे पांच एग्जाम में जो करना है वो ये पार्ट है। हम लोग अब आ, इस साल का ईपीएस निकाल देना, तो इस साल का ईपीएस होगा कितना, तो इस साल का ईपीएस होगा, आप सीधा लिखेंगे प्रॉफिट दिया हुआ था, इस साल का प्रॉफिट है 35 लाख रुपए, तो आप लिखेंगे बेसिक ईपीएस, सॉल्यूशन कंटिन्यू हो रहा है, solution continue, basic EPS for 19-20 is equal to 35 lakhs divided by divided by number of weighted average number of shares 587500। तो 35 लाख divided by 587,500, result is 5.957, 5.957। अभी आपको लास्ट ईयर का भी फिर से क्या करना पड़ेगा, रिवाइज करना पड़ेगा। तो रिवाइज्ड ईपीएस फॉर 18-19 is equal to उस साल का प्रॉफिट कितना है, तो आप निकाल सकते हैं 20 लैक्स। कैसे मिला 20 लैक्स, तो आप देख सकते हैं क्वेश्चन देखिए, 5 लाख शेयर्स था 4 रुपए करके, तो 20 लाख कमाई हो गया ना, ये दिस इंटू दिस, तो 20 लैक्स। तो आप लिखेंगे यहाँ पर rupees 20 lakhs profit previous year का डिवाइडेड बाय प्रीवियस ईयर का नंबर ऑफ शेयर्स कितना था, 5 लाख, नंबर ऑफ शेयर्स 5 लाख, और बोनस एलिमेंट का इफेक्ट पिछले साल भी इफेक्ट डाला जाएगा बोनस का, ताकि क्या हो अल्टीमेटली मेरा जो कंपेरेबल हो सके। इसीलिए आप इसे या तो 25,000 ऐड कर दीजिए या तो 1.05 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो आप मल्टीप्लाई करेंगे, एग्जाम में ऐसे दिखाना है। सो एडजस्टमेंट फैक्टर से आप मल्टीप्लाई करके लिखेंगे, यानी कि 20 लाख डिवाइडेड बाई 5,25,000।
पाँच लाख पच्चीस हज़ार। अब आपको पिक्चर क्लियर हो रहा होगा कि पाँच पच्चीस क्यों कर रहे हैं, एडजस्टमेंट फैक्टर से क्यों मल्टीप्लाई हो रहा है, क्यों का आंसर आपको मिल रहा है, उसी के लिए मैंने अपने इतना एफर्ट डाले हैं हम। तो आपको बीस लाख divided by five lakh twenty five thousand, the resulting figure is three point eight zero, three point eight one कर दो तो थ्री पॉइंट एट वन। तो आप देख सकते हैं कि पहले पिछले साल था आपका चार रुपये, but adjustment factor bonus element का इफेक्ट डालने के बाद वो आ गया थ्री पॉइंट एट वन। इसका इसका कंपैरिजन हो पाएगा अल्टीमेटली। ठीक है, सो आज क्लास में हम लोग एक लेवल पर आके रुक गए। हमें weighted average number of shares हम लोग ये कंप्लीट कर लिए, लेकिन अगले क्लास में हम लोग डाइल्यूटेड यानी कि डाइल्यूटिव ऑप्शंस या डाइल्यूटेड ईपीएस कैसे कैलकुलेट होता है ये अपने नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो अगले क्लास तक के लिए till then good night and take care. काफ़ी रात हो चुका है, मैं ये आज वीडियो बहुत लेट नाइट बना रहा हूँ, तो थैंक यू एंड पंद्रह अगस्त भी आने वाला है, तो दैट्स वाई जय हिंद।